हाँ जी दोस्तों, तो आज अपन अपने ऑडिट के Free Fastrack Batch जो बिल्कुल फ्री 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 चल रहा है ऑडिट का फास्ट ट्रैक बैच यूट्यूब पे आपको 100% फ्री मिल जाएगा। उसके chapter number 17.2 that is investigation पे पहुंच चुके हैं। अब जिनको नहीं पता अपने फास्ट ट्रैक बैच जो फ्री चल रहा है यूट्यूब पे, मैं आपको प्लेलिस्ट के नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। मेन चीज एक बार सुनते हो चलो कि भाई अपनी अंडरस्टैंडिंग तो चल ही रही है, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग के बिना ना तो केस सीनियर सॉल्व होने ना एमसीक्यू, वो तो चल ही रहे हैं। पर साथ में जिससे मार्क्स मिलते हैं असली के अंदर, मतलब आप समझना तो है, समझने के साथ जब तक आपने समझने से कॉन्सेप्ट आइडेंटिफाई कर लिया, अपन लिख दिया, पर अब जब तक अपन उसका एग्जैक्ट लैंग्वेज नहीं लिखेंगे ना, मतलब रट्टाफिकेशन नहीं करेंगे, तब तक मार्क्स नहीं मिलते भाई ऑडिट में। यही तो सबसे बड़ी खराब चीज़ है, दुखदाई चीज़ है, यही है। उसके लिए भी जिम्मेदारी मैंने ली है सर कि जो भी मेमोरी टेक्निक वगैरह है, जो भी ट्रिक्स वगैरह है, सब कुछ मेरी जिम्मेदारी मैं याद कराऊंगा आपको। बस चुपचाप से ये जो भी वीडियो मैं डालते आ रहा हूँ वो देखते रहना, ठीक है सर। तो चलो अपन शुरू करते हैं अपना chapter seventeen number point two that is investigation. और ये अपनी उसी बुक से हो रहा है जो ओनली 530 पेजेस की बुक है, उसके अंदर क्वेश्चन भी कवर है और कॉन्सेप्ट भी कवर है भाई 530 में। सर कुछ छोड़ा है क्या? क्या बात कर रहे हैं, मैं कुछ छोड़ाता हूँ क्या? कुछ नहीं छोड़ा है। अब इसके नीचे की फीचर क्या है वो तुम्हें नीचे अलग से डिस्क्रिप्शन में वीडियो दे दूंगा, क्यों पेज का मैं आपको पता पड़ जाएगा इस वजह से, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। तो जैसे ये क्वेश्चन, ये देखो ना, पूरी चार्ट टेबुलर फॉर्मेट के अंदर है, क्वेश्चन भी यहाँ पे कवर है। जैसे ये क्वेश्चन आ गया, इस क्वेश्चन का नीचे आंसर हो गया, तो कॉन्सेप्ट भी यही कवर हो गया, क्वेश्चन भी यही कवर हो गया, पूरी चार्ट टेबुलर में इसको याद करने की ट्रिक भी यहाँ पे ही है, ठीक है। तो इस वजह से तो अपना इन्वेस्टिगेशन चैप्टर सर अपन शुरू करते हैं, जिसके अंदर सर इन्वेस्टिगेशन क्या होता है। इन्वेस्टिगेशन होता है किसी भी चीज का इन डेप्थ इन्वेस्टिगेट करना, इन डेप्थ एग्जामिन करना। ऑडिट तो क्या अपन रीजनेबल एश्योरेंस देके ऊपर ऊपर से कर लेते हैं, पर इन्वेस्टिगेशन में बिल्कुल अब्सोल्यूट एश्योरेंस चाहिए होता है, बिल्कुल डिटेल के अंदर, डीप के अंदर, डीप चेकिंग करेंगे अपन इन्वेस्टिगेशन के अंदर। तो सर उससे पहले अपन ने ड्यू डिलिजेंस पढ़ा था, उससे पहले अपन ने ड्यू डिलिजेंस पढ़ा था। सर वो क्या होता था, आपने वो भी तो ऐसा कुछ ही था ड्यू डिलिजेंस। तो हाँ भाई, कुछ यहाँ पे फर्क है ड्यू डिलिजेंस और इन्वेस्टिगेशन में, मैं बताता हूँ सर फर्क क्या है। ड्यू डिलिजेंस के अंदर था अपन ने पढ़ा था टू एस्टेब्लिश क्या, sorry, to confirm all the material fact, to confirm all the material fact. यहां पे है to establish the fact, to establish the fact. वहां पे था कि अपन कोई भी नए ट्रांजैक्शन में एंटर होने के पहले, कोई भी कंपनी खरीद रहा है, कुछ करे, कोई नए ट्रांजैक्शन में एंटर होने के पहले जो सामने वाला जो चीज बता रहा है, सामने वाला जो चीज बता रहा है, उसको प्रेजेंट कर रहा है, तो वो फैक्ट असली में सही है या नहीं है, उसको अपन कंफर्म करते हैं। Confirm all the material fact, उसको अपन कंफर्म कर रहे थे ड्यू डिलिजेंस में। इन्वेस्टिगेशन में अपन किसी चीज को खुद पता कर रहे हैं, वहां पे तो उसने जो बताया था उसको कंफर्म करते कि वो सही है नहीं है। यहाँ पे कि टू एस्टेब्लिश द फैक्ट, उसका इन डेप्थ एग्जामिनेशन करके कि यार ऐसा क्यों है, फ्रॉड के लिए भी हो सकता है इन्वेस्टिगेशन, कोई अपन कंपनी एक्वायर कर रहे तब इन्वेस्टिगेशन हो सकता है कि कंपनी के अंदर सब कुछ सही तो चल रहा है ना, सब कुछ डिटेल के अंदर, बिल्कुल डिटेल के अंदर इन डेप्थ एग्जामिनेशन करना। तो ये दोनों का बीच में डिफरेंस हो गया। यहाँ पे कंफर्म करते हैं जो जो उसने फैक्ट बताया वो कंफर्म करेंगे कि सही है या नहीं। यहाँ पे अपन खुद नए नए फैक्ट स्टेब्लिश भी करेंगे, चाहे उसने बताया नहीं बताया हो, तो हमको सारी चीजें ढूंढनी है उसके अंदर, ठीक है। स्टेब्लिश करना है फैक्ट डिटेल के अंदर इन डेप्थ एग्जामिनेशन करेंगे।
Systematic and in-depth examination करेंगे। अब सर बहुत बेसिक चीज़ है, ऑडिट और इन्वेस्टिगेशन में डिफरेंस क्या है? सीधी बात है, इन्वेस्टिगेशन पहली बात तो ऑडिट होती है वो स्टैट्यूटरी ऑडिट होती है, हमेशा कंपनीज एक्ट वगैरह की अपन अभी यहाँ पर बात करें कंपनी एक्ट वगैरह, तो लॉ एंड रेगुलेशन के पर्पज से होती है, प्लस इसमें लिमिटेशंस होती है कुछ, अपन को ना यहाँ पे रीजनेबल एश्योरेंस दे सकते हैं। अपने पढ़ा था ऐसे टू हंड्रेड भी बोलता है इनहेरेंट लिमिटेशन है, ऑडिट से सारी गलतियां नहीं निकलेगी, पर बाई इन्वेस्टिगेशन की बात ऐसी है, एक तो दो चीज जनरली ना इन्वेस्टिगेशन एक तो ऑप्शनल भी करा सकते हैं, मतलब खुद अपनी मर्जी से, खुद अपनी मर्जी से भी करा सकते हैं, मैनेजमेंट को खुद को लग रहा है कि हमारी कंपनी में कोई गड़बड़ चल रही है ऐसा कुछ भी, तो मर्जी से भी करा सकते हैं, ऑप्शनल खुद के हिसाब से, या फिर कंपलसरी, कभी कभार कंपलसरी भी होता है जब गवर्नमेंट कहती है, ठीक है ना। तो इसके अंदर बस ये है कि आपको रीजनेबल नहीं देना एश्योरेंस, यहाँ पे इन डेप्थ एग्जामिनेशन करके एब्सोल्यूट एश्योरेंस देना है। यहाँ पे आप सब कुछ चेक करो, डिटेल में चेक करो एक एक, यहाँ पे कोई भी लिमिटेशन नहीं होनी चाहिए आपकी, ठीक है। तो सर इसको याद कैसे करना है, ओ नियर आईपीओ, ये वाले पॉइंट यहाँ पे बेसिस वाले, O near IPO, O near IPO, investigation से ऑडिट में डिफरेंस क्या है, O near IPO, O near IPO. अपन पढ़ते कैसे आएगा वो नियर आईपीओ, अपन पढ़ते पहले ऑब्जेक्टिव क्या है इसका है, किसी भी फैक्ट को स्टेब्लिश करना, वहां पे ड्यू डिलिजेंस में था कंफर्म करना किसी मटेरियल फैक्ट को, यहाँ पे स्टेब्लिश करना कि वो सिचुएशन हुई है या नहीं हुई है, फ्रॉड हुआ है नहीं हुआ है, फ्रॉड को ढूंढना पड़ेगा अपन को, सब कुछ करना पड़ेगा, फ्रॉड के लिए इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं तो ऐसा कुछ। बाकी इन्वेस्टिगेशन बहुत तरह की चीजों के लिए होता है, कंपनी परचेज कर रहे हैं, बैंक वाले को कभी लोन दे रहा है बैंक वाला, कभी किसी को बैंक लोन दे रहा है कंपनी को, तो कंपनी के बारे में इन्वेस्टिगेट करेगा सारी चीजें, तो वो सब इन्वेस्टिगेशन में आता है। यहाँ पे ऑडिट क्या होता है, financial statement true and fair है या नहीं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट ट्रू फेयर है, है या नहीं। स्कोप क्या होता है, ये स्टेच्यूटरी भी हो सकता है और नॉन स्टेच्यूटरी, मैंने ना मर्जी से भी करा सकते हैं और अपनी और कम भी स्टेच्यूटरी एक्ट भी अपन को फोर्स कर सकता है। यहाँ पे जनरली लो का प्रोविजन लगता है, जैसे tax audit, GST audit, company audit, यहाँ पे हमेशा लो लगता ही लगता है। पीरियोडिसिटी, ओ नियर आईपीओ, पी से पीरियोडिसिटी है, पी से पीरियोडिसिटी है, तो यहाँ पे पीरियड कि ऑडिट जनरली किसी स्पेसिफिक पीरियड के लिए होती है कि क्वार्टर की, मंथ की, सिक्स मंथ की, फलाने का क्वार्टर हाफ के लिए, तो इसके अंदर कोई भी टाइम लिमिट नहीं होती, कोई भी रिजिड टाइम की, जितना मर्जी उतना इन्वेस्टिगेट करूंगा मैं, जितना मर्जी उतना इन्वेस्टिगेट कर सकता हूँ। O near IPO, N E A R E, N से ये नेचर हो जाएगा भाई, ये वॉलंटरी होती है, जनरली वॉलंटरी मतलब खुद की मर्जी से करा सकते हैं, ये मैंडेटरी होती है, हर कंपनी के अंदर मैंडेटरी है। यहाँ पे मैंडेटरी तो नहीं कि हर कंपनी का इन्वेस्टिगेशन होना कंपलसरी कंपलसरी, ऐसा थोड़ी ना होता, ठीक है। आई से inherent limitation, O near IPO, IPO, I से इनहेरेंट लिमिटेशन, इसकी कोई इनहेरेंट लिमिटेशन नहीं होती, इसकी इनहेरेंट लिमिटेशन होती है ऑडिट की, हमेशा अपन ने पढ़ा हुआ है कि भाई हमेशा कंक्लूजन नहीं दे पाता है, इसकी कुछ लिमिटेशन रुक जाती है कि मटेरियल स्टेटमेंट वगैरह हो तो भी, फ्रॉड हो तो भी हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे ऑडिट के अंदर। ई से एविडेंस, ये कंक्लूसिव होते हैं, कंक्लूसिव, ये परसुएसिव होते हैं, प्राइमा फेसी, मतलब कंक्लूसिव मतलब ये बिल्कुल कंक्लूड कर देते हैं, बिल्कुल कंक्लूड कि यही है जो फाइनल है, ये तो एक बस परसुएसिव है कि ऐसा हो सकता है, मतलब reasonable assurance, primary facie. Observation, इसके अंदर अपन को जनरल एक्सेप्टेड ऑडिट प्रोसीजर, मतलब जो एसएस पढ़े थे ना अपने एसएस वगैरह, वो एसएस फॉलो करने पड़ते हैं। एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल वगैरह सब कुछ चेक करने पड़ते हैं कि अकाउंटिंग प्रिंसिपल वगैरह सही लगाया नहीं लगाया, एफएस अकाउंटिंग प्रिंसिपल के हिसाब से बनाया नहीं बनाया। यहाँ पे सब कुछ दिमाग से करना पड़ता है, एनालिटिकल नेचर सब कुछ दिमाग से करना पड़ता है। अपॉइंट कौन करता है, यहाँ पे ओनर शेयर होल्डर करते हैं जनरली ऑडिटर को तो अपॉइंट, पर यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी भी अपॉइंट कर सकती है, बैंक भी अपॉइंट कर सकती है कि तू इस कंपनी का इन्वेस्टिगेट करके आ, उसके बाद मैं इसको लोन दूंगी। रिपोर्टिंग यहाँ पे ओनर को रिपोर्टिंग करते हैं ऑडिट के अंदर, यहाँ पे जिसने इन्वेस्टिगेशन शुरू करवाई उस पर करते हैं, ठीक है। इसका एक एग्जांपल अभी तुम इन्वेस्टिगेशन का यही मान के चलो कि एक बैंक किसी को लोन दे रहा है तो इन्वेस्टिगेशन करना पड़ेगा। बहुत सारे केसेस और भी आएंगे, अभी अपन पढ़ेंगे, ठीक है। ओ नियर आईपीओ, ओ से ऑब्जेक्टिव हो गया, एन से अपन ने नेचर पढ़ा, एन ई ई से एविडेंस पढ़ा था कि एविडेंस कंक्लूसिव होते, प्राइमा फेसी होते, नेचर वॉलंटरी था, मैंडेटरी था। एन ई ए, ए से अपन ने अपॉइंटिंग एजेंसी पढ़ा, अपॉइंट कौन करेगा। N E A R, R से रिपोर्टिंग पढ़ा था अपन ने कि कौन किसको रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। N E R I P O, I से अपन ने इनहेरेंट लिमिटेशन पढ़ा था, इसकी नहीं होती इन्वेस्टिगेशन की। पी से पीरियोडिसिटी पढ़ा था, पी से पीरियोडिसिटी पढ़ा था, ओ से ऑब्जर्वेशन पढ़ा था कि अपन क्या ऑब्जर्व करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये इन्वेस्टिगेशन वर्सेस ऑडिट के डिफरेंस हो गया। ऑडिटर जो है ना जनरली ऐसा नहीं मान के चलता है कि कुछ ना कुछ गलती होगी होगी, ऐसा दिमाग लेके नहीं चलता, बस वो प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखता है बस, बाकी से कुछ ना कुछ गलती होगी होगी मान के नहीं चलता। इन्वेस्टिगेटर हमेशा जनरली मान के चलता है कुछ ना कुछ गलती है मुझे वो ढूंढ के निकालनी है। इन्वेस्टिगेटर का दिमाग हमेशा माइंड ऑफ सस्पेक्ट के अंदर रहता है, ठीक है ना। ऑडिटर को जनरली केवल अकाउंटिंग पॉलिसीज वगैरह, वैल्यूएशन, ये सब चीजें चेक करनी होती है। क्या चेक करना होता है ऑडिटर को जनरली? अकाउंटिंग पॉलिसी, वैल्यूएशन, ये सब चेक करना होता है, पर इन्वेस्टिगेटर को उसके बियॉन्ड जाना होता है, अकाउंटिंग के भी बियॉन्ड जाना होता है। कभी कभार ऐसा होता है कि ऑडिटर ने कोई जानकारी निकाली कि यार यहाँ पे कोई गलती हो सकती है, उसके बाद ऑडिटर की ऑब्जर्वेशन की वजह से अब मैनेजमेंट बोलेगा भाई इन्वेस्टिगेट करो, ऑडिटर ने तो ऊपर ऊपर से बताया, अब इन्वेस्टिगेशन करा देगा मैनेजमेंट। स्पेशलिस्ट इन्वेस्टिगेशन के क्या इन्वेस्टिगेटर, इन्वेस्टिगेटर जो इन्वेस्टिगेट करना आएगा वो सैंपलिंग कर सकता है क्या भाई? उसको तो इन डेप्थ एग्जामिनेशन करना है ना सब चीजों का, क्या सैंपलिंग कर सकता है क्या? तो वैसे तो जनरली नहीं कर सकता, पर फिर भी सिचुएशन पे डिपेंड करेगा, फिर भी सिचुएशन पे डिपेंड करेगा। क्या वो डिपेंड करेगा, आप सिचुएशन टू सिचुएशन देखो, सर्कमस्टेंसेस देखो कि अगर अपन को फाइंड करना है कि प्रॉफिटेबिलिटी चेक करनी कंपनी की, बिल्कुल सही प्रॉफिटेबिलिटी नहीं, मतलब सेल परचेज एक्सपेंस सब कुछ डिटेल में चेक करने पड़ेंगे, तो इतना डिटेल कैसे जाएंगे, सेल परचेज एक्सपेंस एक एक चीज कैसे कोई इनवॉइस देख सकता है, एक एक देख सकता है क्या? कंपनी के करोड़ों ट्रांजेक्शन हुए नहीं देख सकता, वहां पे आपको सैंपल लेना ही पड़ेगा सेलेक्टिव बेसिस पर। ये भी अपन ने स्पेसिफिक रखा है कि कैश चोरी हो गया कहीं पे, कैश चोरी हो गया तो केवल कैश के लिए रखा है, तो कैश के सारे हंड्रेड परसेंट ट्रांजेक्शन देखने पड़ेंगे ना कि कैश किस ट्रांजेक्शन की वजह से रिफ्लेक्ट हुआ है, किस ट्रांजेक्शन में यहाँ पे गलती है, तो उसमें सेलेक्टिव बेसिस नहीं चल सकती, यहाँ पे ऑल कैश वाउचर वॉच करना पड़ेगा कैश की वजह से, ये सर्कमस्टेंसेस पे। और अगर, अगर एग्री हो गया, अगर सामने वाले का हो गया कि हाँ भाई अब तुम ले सकते हो, मतलब सैम्पलिंग कर सकते हो इधर, जैसे अपने बड़ा प्रॉफिटेबिलिटी चेक करनी है तो हमेशा सैम्पलिंग स्टेटिस्टिकली करनी है, हमेशा स्टेटिस्टिकल सैम्पलिंग यूज लेनी है इन्वेस्टिगेटर को, नॉन स्टेटिस्टिकल सैम्पलिंग वो यूज नहीं ले सकता, हमेशा स्टेटिस्टिकल सैम्पलिंग ही यूज लेनी है, ओके।
क्या वो रिलाई कर सकता है क्या एफएस पे? उसका नीचे क्वेश्चन है, वो बाद में आएगा, चलो रुको। एक्सपर्ट की मदद ले सकता है क्या कि भाई इन्वेस्टिगेटर कभी खुद इतनी जो नॉलेज नहीं किसी चीज़ के लिए, उसको एक्चुअरी की मदद चाहिए, वैल्यूएशन वैल्यूअर की मदद चाहिए किसी चीज़ की वैल्यूएशन के लिए, क्या वो मदद ले सकता है? तो हाँ भाई, अगर सामने वाले बंदे ने रिटर्न में एक दे दिया कि हाँ भाई तू ले सकता है, सामने वाला बंदा मतलब जैसे रिलायंस लिमिटेड ने अपन को अपॉइंट करा कि हमारी कंपनी की इन्वेस्टिगेशन करो, या किसी ने, या फिर बैंक ने अपॉइंट करा किसी भी चीज़ के लिए, तो बैंक वाले जिसने अपन को अपॉइंट करा उससे रिटर्न में कंसेंट ले लो कि मैं यूज़ ले सकता हूँ नहीं ले सकता एक्सपर्ट, पहले वो ले लो, रिटर्न में कंसेंट मिल गई तो ले लो। प्लस उसकी जो मैं एक्सपर्ट रखूंगा उसकी कॉस्ट बियर कौन करेगा, उसकी कॉस्ट कौन बियर करेगा, उसकी फीस कौन देगा, वो मैटर पहले क्लियर कर लो। रिटर्न में कंसेंट ले लो क्लाइंट से, प्लस कॉस्ट कॉस्ट जो भी होगी वो कौन बियर करेगा वो देख लो। फ्यूचरिस्टिक स्टेटमेंट दे सकता है क्या कोई भी इन्वेस्टिगेटर की फ्यूचर में ये होगा, क्या वो ऐसी चीज बता सकता है क्या? नहीं भाई, ऑडिटर भी तो नहीं बता सकता फ्यूचर, तो ये भी नहीं बना बता सकता फ्यूचर में ये होगा। कोई भविष्यवाणी थोड़ा ना करे, अपने आप एस्ट्रोलॉजर बैठे क्या अपन यहाँ पे पंडे बैठे क्या तो अपन सब चीज चेक करेंगे, ऐसे ऐसा तो नहीं हो सकता। तो इन्वेस्टिगेटर रिफ्यूज कर देगा कोई भी फ्यूचरिस्टिक चीज देने से, फ्यूचरिस्टिक स्टेटमेंट नहीं मेट कर सकता। Basis of opinion of investor, कि मतलब कभी ऐसा है ना कि आ, वो अगर कभी भी इन द वे कि वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मतलब पेपर वगैरह है वो कभी भी कैपेबल नहीं है उसको मैनेज करने के लिए, तो उसको एक्सप्रेस नहीं करनी ओपिनियन, क्वालिफाई क्वालिफाई भी नहीं करना है। हाँ, तो अपने पता था कि ओपिनियन देनी है ना, उसका बेसिस क्या होना चाहिए। मतलब कभी अपन को ऐसा लगा कि अपन जिस बुक्स वगैरह को अपन को जिसके लिए रखा, अपन बुक्स वगैरह को चेक कर रहे हैं, बुक्स वगैरह को चेक कर रहे हैं, उसको पता पड़ा कि नहीं मैं इससे ओपिनियन दे ही नहीं पाऊंगा, पॉसिबल ही नहीं, तो ओपिनियन मत दो या फिर क्वालिफाई कर दो। तो ओपिनियन दो ही मत या क्वालिफाई कर दो। अगर कोई भी फैक्ट आप स्टेब्लिश कर ही नहीं सकते बुक्स रिकॉर्ड्स वगैरह को चेक कर कुरा के, वो हो ही नहीं सकता स्टेब्लिश, तो या तो ओपिनियन दो मत या फिर उसको क्वालिफाई कर दो रीजन के साथ, हमेशा रीजन के साथ करना जो भी करो। क्या वो वर्किंग पेपर को वर्क सॉरी वर्किंग पेपर को रिटेन कर सकता है क्या? भाई अपने पढ़ा था ऐसे ऑडिटर टू थर्टी के अंदर और डॉक्यूमेंटेशन करता है, वैसे ये भी क्या वर्किंग पेपर को रिटेन करेगा क्या? हाँ भाई, क्योंकि इसको भी तो प्रूव करना पड़ेगा कि मैंने काम सही से करा है, उसके भी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी कभी माथे पड़ गया उसका कि तूने काम सही नहीं करा है, तो हाँ भाई इसको भी इसको भी अपने वर्किंग पेपर मेंटेन करने पड़ेंगे, इसको अपने वर्किंग पेपर मेंटेन करने पड़ेंगे। Should retain files full of notes की जिसने क्या क्या काम करा है पूरा अच्छे से वर्किंग पेपर एनेक्शन वगैरह मेंटेन करना। अगर उसने ये सब मेंटेन नहीं करे तो वो अपने प्रूव नहीं कर पाएगा कि उसने काम सही से करा है, सारे फिगर उसने सही से कैलकुलेट करे, प्रूव कैसे कर पाएगा। प्लस रिप्रेजेंटेशन लेटर भी ले लेना इन्वेस्टिगे अपॉइंटिंग अथॉरिटी जिसने अपॉइंट करा उससे इन्वेस्टिगेशन रिप्रेजेंटेशन लेटर भी तुमको लेना पड़ेगा और उसको भी डॉक्यूमेंट कर लो। Investigation out of dispute conflicting है, दो पार्टी के बीच में कंफ्लिक्ट चल रहा है, कोई भी दो पार्टी के बीच में कंफ्लिक्ट चल रहा है, ए और बी के बीच में कोई भी कंफ्लिक्ट चल रहा है, कोई भी क्लेम चल रहा है, तो उन ए और बी ने मिल ए और बी में से किसी ने एक ने कोई इन्वेस्टिगेटर अपॉइंट करा, इन्वेस्टिगेटर अपॉइंट करा कि भाई तुम हम दोनों के बीच का डिस्प्यूट रिजॉल्व करो चीजें इन्वेस्टिगेट करके। तो क्या अब इन्वेस्टिगेटर समझो ए ने अपॉइंट करा है बी ने अपॉइंट करा, तो क्या वो बायस हो सकता है कि यार मेरे को तो ए ने अपॉइंट करा तो मैं ए की साइड लेता हूँ, बी ने अपॉइंट करा तो बी की साइड ले सकता हूँ? नहीं, उसको बायस कभी नहीं होना, अनबायसली उसको काम करना है। तो इन्वेस्टिगेशन कभी कभी डिस्प्यूट हो रहा है दो या दूसरे ज़्यादा पार्टी के अंदर, तो जो भी पार्टी अपॉइंट कर रही है ना उसकी तरफ बायस मत हो जाना आप, ठीक है ना। तो हमेशा डिस्प्यूट कॉन्फ्लिक्टिंग क्लेम के अबाव रहो।
फिर अब अपन एक्सपर्ट ओपिनियन उन्हें प्राइस ऑफ लैंड, एक्सपर्ट का ओपिनियन ले सकते हैं कि अपन? हाँ भाई ले सकते हैं, बस उससे रिटर्न करना क्लाइंट से, प्लस कॉस्ट कौन बियर करेगा वो आप देख लेना। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। अब ये है भाई साहब कि क्या मैं इन्वेस्टिगेशन करने आया हूँ, मैं इन्वेस्टिगेशन तो बहुत चीज़ों की करने आया हूँ, तो अब जो पहले से ऑडिटेड है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ऑडिटर अपनी अलग करके गया ऑडिटर, तो अब मैं तो इन्वेस्टिगेशन करके आया हूँ, तो क्या मैं ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर रिलाई कर सकता हूँ क्या? अब बहुत सारे केसेस है किसमें जनरली कर सकता हूँ, पर मेरे को कब कब नहीं करना है वो सब देखना है मुझे, ठीक है। तो क्या मैं ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर रिलाई कर सकता हूँ क्या? पहली बात, अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसी क्वालिफाइड अकाउंटेंट ने ऑडिट करे ही नहीं है तो तो बात ही खत्म हो गई, फिर तो आपको उसको चेक करना ही पड़ेगा आपको, फिर तो आप कैसे रिलाई कैसे कर लोगे? तो आपकी नेचुरल ड्यूटी है कि अकाउंट्स को प्रॉपरली आपको चेक करना ही पड़ेगा, वो बात एक अलग ही हो गई। बाकी अगर किसी प्रोफेशनल अकाउंटेंट ने उसको ऑडिट करावा है, मतलब चेक करावा है, तो हाँ भाई आप उस पर रिलाई कर सकते हो, रिलाई कर सकते हो, ठीक है। तो पहले तो उसने अकाउंटेंट ने ऑडिट करावा है नहीं करावा, कोई क्वालिफाइड अकाउंटेंट ने, वो आपको देखना पड़ेगा। फिर भी बाकी वो सब भी बात अलग हो गई, पर फिर भी एक बार देख लेना जो भी प्रोफेशनल अकाउंटेंट ने ऑडिट करा, एक बार ऊपर ऊपर से देख लेना कि वो बंदा ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन करी थी, कोई भी बायसनेस नहीं था अकाउंट बना अकाउंटेंट ने, कि कोई भी ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन करी, बायसनेस कुछ भी नहीं था। अब वो रिलाय नहीं कर सकता क्योंकि अगर कोई ऐसा केस हो गया कि आपको इन्वेस्टिगेशन को रखा इसलिए, इन्वेस्टिगेटर को रखा इसलिए कि उसको जो मैनेजमेंट था उसको डाउट ही ये था कि आपके ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही नहीं है, ऑडिटर के ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही नहीं है, इस वजह से इन्वेस्टिगेटर को रखा, तो आपका मैटर ही आपको रखा है इस वजह से कि आप ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करो, तो आप उस पर रिलाई कैसे कर सकते हो? Because of the some doubt on the audited financial statement doubt था तो उसको रिलाई नहीं कर सकते, पर आप रिलाई कर सकते हो जनरली, इसके अलावा जनरली सब जगह रिलाई कर सकते हो। आपको जब वैल्यू, बिजनेस की वैल्यू निकालनी हो, गुडविल की वैल्यू निकालनी हो कि गुडविल को इनकमिंग पार्टनर आता है तो उससे गुडविल कितनी मंगाए, सब केस के अंदर आप बाकी जनरली उसको रिलाई कर सकते हो ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। स्पेशल एस्पेक्ट बिजनेस इन्वेस्टिगेशन में भी जब अपन किसी बिजनेस का इन्वेस्टिगेशन करते हैं, कोई भी बिजनेस चल रहा है उसका इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं, तो उस पर अपन को क्या जनरली एस्पेक्ट फॉलो करने पड़ते हैं। एक तो ओवरऑल पिक्चर देखो, हमेशा ओवरऑल पिक्चर देखो बिजनेस की, कोई स्पेसिफिक चीज के अंदर कुछ नहीं, पहले पहले ओवरऑल देखो बिजनेस, उसका इंडस्ट्री वगैरह सब, पहले ओवरऑल पिक्चर देखो, ठीक है। फिर अपन को उसकी चेक करनी है इकोनॉमिक और फाइनेंशियल पोजीशन। ये ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा एक साथ क्वेश्चन आ जाएगा, ऐसा आना बहुत रेयर चांस है, मेरे को नहीं लगता। एक कोई स्पेसिफिक टॉपिक आ जाएगा इसके अंदर। जैसे इसका एक क्वेश्चन आ गया कि आप बिजनेस की इकोनॉमिक और फाइनेंशियल पोजीशन कैसे चेक करोगे, बिजनेस की इकोनॉमिक और फाइनेंशियल पोजीशन कैसे चेक करोगे। इसकी ट्रिक होती है भाई, कैपिटल डालो प्रोडक्शन कैपेसिटी बनाने बनाने के लिए, कैपिटल डालो मतलब पैसा डालो, कैपिटल डालो, कैपिटल डालो प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, कैपिटल डालो प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाने के लिए। जैसी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा दी तो अब सेल्स ज्यादा होगी, अपनी सेल्स ज्यादा होगी तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा, तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा। कैपिटल डालो प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, जिससे आपकी सेल्स ज्यादा होगी तो प्रॉफिट भी ज्यादा होगा, सेल्स ज्यादा होगी तो प्रॉफिट ज्यादा होगा। कैपिटल डालो प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, जिससे आपकी सेल्स ज्यादा होगी तो आपका प्रॉफिट भी ज्यादा होगा, ठीक है ना सर। तो फिर अपन को क्या चीज चेक करनी है, अपन को बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन चेक करनी है ओवरऑल। तो बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन अपन को क्या चेक करनी पड़ेगी कि क्या अपन बिजनेस की बिजनेस को चेक करेंगे क्या बिजनेस के पास working and fix capital, fix fix और वर्किंग कैपिटल सफिशिएंट है ना धंधा चलाने के लिए या नहीं है। प्लस हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे वो बंदा ऑलरेडी काम कर रहा है या उसकी कैपेसिटी और भी इंप्रूव हो सकती है, प्रोडक्टिविटी और इंप्रूव हो सकती है, ये अपन को देखना पड़ेगा। प्लस जनरल ट्रेंड और क्या चल रहा है सेल्स और प्रॉफिट का, कि इस साल पचास लाख सेल थी, अगले साल साठ लाख थी, अगले साल सत्तर लाख थी, तो हर बार दस दस लाख की सेल बढ़ रही है, तो जनरल ट्रेंड क्या है सेल्स और प्रॉफिट का वो देखना पड़ेगा। क्या जो भी ट्रेंड चल रहा है, जो भी प्रॉफिट का ट्रेंड चल रहा है अभी, वो एक्सपेक्टेड है कि फ्यूचर में भी वही मेंटेन रहेगा या कोई फ्यूचर के अंदर कुछ सर्कमस्टेंसेस ऐसे आने वाली, लो एंड रेगुलेशन आ जाएंगे, कॉम्पिटिटर आ जाएंगे कि आपका प्रॉफिट सेल्स हट सकता है, हिल सकता है थोड़ा बहुत, वो चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। तो भाई कैपिटल डालो कैपेसिटी बनाने के लिए, तभी तो आपका सेल्स और प्रॉफिट बढ़ेगा, सेल्स और प्रॉफिट बढ़ेगा, ठीक है ना। तो अपन को ये फाइनेंशियल और इकोनॉमिक पोजीशन कंपनी कैसे चेक करनी है। अब अपन को sir statement of profit loss, profit loss के अंदर क्या चेक करनी है, कुछ नहीं भाई, तुमको प्रॉफिट एंड लॉस चेक करना है। प्रॉफिट एंड लॉस के जो भी आइटम तुमको दिमाग में आते हैं ना सारे डाल दो, जो भी आइटम दिमाग में आते हैं सारे डाल दो। आपको ना एक तो जब भी आप उसको चेक करो ना प्रॉफिट एंड लॉस को, तो बस इन्होंने एक गाइडलाइन दे रखी है कि आप opening plus purchase minus closing क्या होता है, opening plus purchase minus closing COGS होता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, और ओपनिंग माइनस क्लोजिंग क्या होगा, जितना गुड्स कंज्यूम हुआ है, opening stock minus closing stock, मतलब जितना गुड्स कंज्यूम हुआ। तो आप ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक को हटा के डायरेक्ट कितना गुड्स कंज्यूम हुआ है वो लिख दो, कितना इन्वेंट्री कंज्यूम हुआ है वो लिख दो। आपका ये इन्होंने गाइडलाइन दी, वो ठीक है, एमसीक्यू में काम आ सकती है। अब आपको पी एंड एल को कैसे चेक करना है किसी एंटिटी के, उसके पांच से सात साल की समरी लो, कॉल्यूमिनर फॉर्मेट के अंदर बनाओ, मतलब कंपेयर करने के लिए पांच से सात साल का year one, year two, year three, year four, year one two three four, इनको कंपेयर करो। फाइव को टर्नओवर कितना था, मैनेजरियल रिम्यूनरेशन कितना दिया था, वेजेस कितनी थी, डेप्रिसिएशन कितनी थी, इनको इतना इतना, तो अब उनको अच्छे से उनको एनालाइज करो कि इस साल इतना था, इस साल इतना था, उनकी पांच साल की एक समरी बना लो अच्छे से उनकी। तो अब आपको उसके अंदर ना, अब आपको ये सब चीज़ चेक करनी है, जो भी दिमाग के अंदर आ रहा है आपको क्या क्या लाइन आइटम आ रहे हैं। सेल्स में एक तो टर्नओवर आपको सेल्स में आ जाता है, फिर अपन ने मैनेजरियल रिम्यूनरेशन, वेजेस, ये तरह दो तरह की सैलरी दी होगी, प्लस नॉन कैश एक्सपेंस भी अपने दिमाग में आते हैं भाई, depreciation plus depreciation, depreciation machinery पे लगता है, डेप्रिसिएशन मशीनरी पे लगता है, मशीनरी पे तो रिपेयर मेंटेनेंस भी लगता है, मशीनरी पे तो रिपेयर मेंटेनेंस भी लगता है, और इसके अलावा कोई भी एक्सेप्शनल आइटम है तो सब कुछ आपकी एक समरी बना लो, इनके अच्छे से चेक करना हर एक आइटम को जो भी दिमाग में आ रहा है। टर्नओवर हो गया एक तो सेल्स साइड से, फिर एक सैलरी में दो आइटम याद आने चाहिए, एक तो मैनेजर रिम्यूनरेशन और एक वेजेस, ये दो आइटम याद हो गए। फिर अब रिपेयर मेंटेनेंस भी लगता है और डेप्रिसिएशन भी लगता है, मशीन पे रिपेयर मेंटेनेंस भी लगता है और डेप्रिसिएशन भी लगता है, ये दो पॉइंट भी हो गए। तो ऐसे करते करते अपने पॉइंट हो गए पाँच छः और एक एक्सेप्शन आइटम। तो ये सब चेक कर लो कि टर्नओवर को चेक करो कि टर्नओवर को अलग अलग प्रोडक्ट में तोड़ो, कि अगर एंटिटी दस तरह के प्रोडक्ट बनाती है तो दस में से दस एक प्रोडक्ट में तोड़ो कि टोटल टर्नओवर के अंदर ए प्रोडक्ट ने कितना रेवेन्यू दिया, बी प्रोडक्ट ने कितना रेवेन्यू दिया, सी ने कितना दिया, उनको डिटेल एनालिसिस करो कौन सा प्रोडक्ट प्रॉफिटेबल है कौन सा नहीं है। मैनेजर रिम्यूनरेशन एक्सेस में तो दे दी, वेजेस को सही से प्रॉपर दिया है, एक्स्ट्रा कैलकुलेट करके नहीं दिया है, डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करने का मेथड कंसिस्टेंट है, रिपेयर मेंटेनेंस किसी ईयर में ज़्यादा है किसी में कम है, ऐसा क्यों, कोई भी एक्सेप्शनल आइटम है क्या ऐसा। बैलेंस शीट रिव्यू करो, बैलेंस शीट में भी सेम, जो भी बैलेंस शीट का आइटम आ रहे हैं सारे के सारे चेक तो वैसे के वैसा ही होगा कि भाई क्या दिमाग में आ रहा है? फिक्स असेट दिमाग में आ रहा है सर, इन्वेस्टमेंट दिमाग में आ रहा है सर, करंट असेट दिमाग में आ रहा है सर, उसके अलावा लिक्विड असेट, आइडियल असेट, ये दो पॉइंट अलग से एक बार देख लेना, ये दो अलग हो गए। बाकी सर लाइबिलिटी होती है, एक लाइबिलिटी साइड में टैक्सेशन की लाइबिलिटी भी होती है और एक कैपिटल भी हम इंट्रोड्यूस करते हैं। तो सारे लगभग पॉइंट कवर हो गए अपने बैलेंस शीट के, वो सारे पॉइंट असेट साइड में क्या होता है, फिक्स असेट होता है, इन्वेस्टमेंट होता है, करंट असेट्स होती है। करंट असेट के अंदर इन्वेंट्री और ट्रेड रिसीवेबल, करंट असेट के अंदर इन्वेंट्री रिसीवेबल, तो फिक्स असेट, इन्वेस्टमेंट और करंट असेट अपना तीनों यहाँ पे ये एक कवर हो गया। फिर उसके बाद में एक लाइबिलिटी साइड होती है, लाइबिलिटी में टैक्सेशन के प्रोविजन भी होते हैं और लाइबिलिटी साइड में ऊपर ऊपर कैपिटल भी तो होती है, कंपनी ने कितनी कैपिटल इंट्रोड्यूस करी, तो वो सारे पॉइंट यहाँ पे कवर हो गए अपने, इसको ये से याद हो जाएगा। फिक्स असेट चेक करना है कि फिक्स असेट की वैल्यू बिल्कुल सही से रख रखी है, रिवैल्यूएशन प्रॉपर कर रखा है, इन्वेस्टमेंट जो मार्केट वैल्यू पे है उसी पे ले रखा है, इन्वेंट्री में कोई भी स्लो मूविंग इन्वेंट्री नहीं है, डैमेज इन्वेंट्री नहीं है कि जो बिकी नहीं रखी फिर भी बुक्स के अंदर रख रखी है उन्होंने आपने। ट्रेड रिसीवेबल में देख लेना कि आपने प्रोविजन बना दिया अगर कोई बैड डेप्ट वगैरह होना है तो। बाकी अदर कौन सी दूसरी इसके अलावा लिक्विड असेट क्या है अपने पास, आइडियल असेट क्या है, जो आइडियल असेट है मतलब असली में कोई यूज़ की नहीं है तो उसको हटाओ, बुक्स ऑफ अकाउंट से हटाओ। लाइबिलिटी कितनी है कि लाइबिलिटी अंडर स्टेट तो नहीं कर रखी या ओवर स्टेट तो नहीं कर रखी लाइबिलिटी को। टैक्सेशन के लिए एडिक्वेट प्रोविजन बना रखा है। कैपिटल जो है उसके बीच में बैलेंस है, इक्विटी प्रीफरेंस डिबेंचर के बीच में जितना बैलेंस चाहिए था, ठीक है सर। तो अपन ने चेक कर लिया economic position, financial position, P and L check कर लिया, बैलेंस शीट चेक कर लिया। अब अपन फ्यूचर मेंटेनेबल टर्नओवर देखेंगे, इंटरप्रिटेशन ऑफ फिगर, कि फ्यूचर के अंदर भी ये टर्नओवर मेंटेन होगा नहीं होगा, कि जो टर्नओवर अभी हो रहा है, जनरल ट्रेंड जो चल रहा है, फ्यूचर के अंदर भी वो टर्नओवर मेंटेन होगा नहीं होगा। इस साल 10 लाख था, क्या अगले साल भी 10 लाख का टर्नओवर होगा नहीं होगा, प्रॉफिट होगा नहीं होगा, उसको कैसे चेक करें। गुडविल चैप्टर में तुमने बचपन में पढ़े होंगे, फ्यूचर मेंटेनेबल टर्नओवर निकालते थे, फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट निकालते थे, तो वो आपको देखना पड़ेगा फ्यूचर में कितना टर्नओवर होगा अब अभी के हिसाब से। तो क्या देखेंगे भाई, एमसीपीटी, क्या देखेंगे भाई, MCPT, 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 MCPT देखेंगे सर, क्या देखेंगे, एमसीपीटी देखेंगे, एमसीपीटी देखेंगे, एमसीपीटी देखेंगे, एमसीपीटी देखेंगे, फ्यूचर का टर्नओवर कितना सेम होगा, एमसीपीटी देखेंगे। मार्केटेबिलिटी, एम से मार्केटेबिलिटी, सी से कंपटीशन, एम से मार्केटेबिलिटी, सी से कंपटीशन, बस एम से मार्केटेबिलिटी, सी से कंपटीशन, पी से पॉलिटिकल, पी से पॉलिटिकल एंड कंडीशन एंड टी से ट्रेंड, पी से पॉलिटिकल कंडीशन, सी से मार्केटेबिलिटी मतलब होता है कि क्या फ्यूचर के अंदर हमारा प्रोडक्ट का मार्केट बढ़ने वाला है तो सेल्स बढ़ेगी कि हाँ भाई और नया मार्केट भी हमारे लिए कुछ कैप्चर कर लेंगे। कॉम्पिटिशन, फ्यूचर के अंदर अगर कॉम्पिटिशन ज़्यादा होने वाला है, कम होने वाला है, उस हिसाब से फ्यूचर का टर्नओवर डिसाइड होगा अपना। पॉलिटिकल कंसिडरेशन क्या होने वाली है कि पॉलिटिकल पॉलिसी कोई ऐसी आ गई जो हमारी कंपनी हमारे प्रोडक्ट के खिलाफ हो, लाइक हमारी कोल्ड ड्रिंक की कंपनी है और सरकार कोल्ड ड्रिंक को बैन कर देगी, हमारी हम हम है ना हम हम सिगरेट बनाते हैं, बीड़ी बीड़ी बनाते हैं, बीड़ी फुकवाते हैं लोगों को, और सरकार ने तंबाकू बैन कर दिया, मतलब बीड़ी बैन कर दी पूरी की पूरी, तो वो वहाँ पे पूरी की पूरी पॉलिटिकल सिचुएशन को ऐसी आ गई कि हमारी पूरी टर्नओवर की ठुक जानी है अगले साल से। तो ट्रेंड क्या है, जनरल ट्रेंड क्या चल रहा है, तो उस ट्रेंड के हिसाब से अपन को पता पड़ जाएगा नेक्स्ट फ्यूचर ईयर में क्या होने वाला है अपना टर्नओवर। तो एमसीपीटी मार्केटेबिलिटी कंपटीशन है, मार्केटेबिलिटी कंपटीशन, पी से पॉलिटिकल, पी से पॉलिटिकल, टी से ट्रेंड, टी से ट्रेंड, तो एमसीपीटी सर ये हो गया फ्यूचर मेंटेनेबल टर्नओवर, ये भी चेक कर लिया आपने। अब इन्वेस्टिगेशन के दो टाइप दे रखे हैं भाई साहब, जो मैं तुमको बोला था ना, एक तो स्टेच्यूटरी एक non statutory, statutory non statutory मतलब एक तो इन्वेस्टिगेशन स्टैट्यूटरी के तरीके से भी हो सकती है, मतलब किसी ट्रिब्यूनल ने बोल दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि इस कंपनी पे इन्वेस्टिगेट करो, ये कंपनी सही से नहीं चल रही, तो भी हो सकती है। एक नॉन स्टैट्यूटरी मतलब मुझे खुद को, कंपनी को, कंपनी के बाहर वाले स्टेक होल्डर को कभी किसी भी रीजन से इन्वेस्टिगेशन करानी है तो तब भी कर सकते हैं अपन, ठीक है ना। तो अब ये वालों के केवल नाम दे रखे स्टैट्यूटरी में, आईसीआई ने इसके अंदर डिटेल नहीं दी, मैं बताता हूँ क्या होगा। वैसे ये ना तुम्हारे है सप्लीमेंट्री मॉड्यूल में, कहाँ पे सप्लीमेंट्री मॉड्यूल है लो का, मुझे नहीं पता पेपर नंबर भी कौन सा है, लो जो कंपनी लो है तुम्हारे वो जो भी है उसके अंदर है ना, तो उधर कंपनीज एक्ट के अंदर उन्होंने आईसीआई ने नाम देके बोल दिया कि ये कंपनीज एक्ट की सप्लीमेंट्री मॉड्यूल जो एक्स्ट्रा मॉड्यूल है तुम्हारी उसके अंदर पढ़ा चुके हैं हम, यहाँ पे वापस से नहीं पढ़ाएंगे। पर पूरा ओल्ड कोर्स के अंदर आईसीआई यहाँ पे क्वेश्चन पूछता था, इसलिए मैंने तो बुक्स में तुमको वापस दे दिया एक बार, ठीक है ना। तो इन्वेस्टिगेशन ओनरशिप में सेक्शन 216 होता है कंपनीज एक्ट का कि कंपनी की ओनरशिप असली में कौन ओनर है कंपनी का उसके बारे में इन्वेस्टिगेट कराता है सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट कभी कभार अपॉइंट कर देता है SFI serious fraud investigation officer को, और या फिर कोई दूसरे केसेस के अंदर भी सेंट्रल गवर्नमेंट इन्वेस्टिगेशन करा सकता है कंपनी के ऊपर। नॉन स्टैट्यूटरी लाइक ये अब पढ़ेंगे एक एक करके, अभी नीचे पढ़ेंगे। जैसे कोई इनकमिंग पार्टनर आ रहा है किसी फर्म के अंदर, किसी फर्म के अंदर पार्टनर आ रहा है तो पार्टनर भी फर्म की इन्वेस्टिगेशन करेगा कि फर्म के अंदर कोई बुरी फर्म तो नहीं, मैं बुरी फर्म में तो नहीं जा रहा हूँ, कोई बैंक वाला लोन देने के पहले कर देख उसकी इन्वेस्टिगेशन करेगा, फ्रॉड की इन्वेस्टिगेशन करा सकते हैं, अपन कोई बिजनेस खरीद रहे हैं तो भी इन्वेस्टिगेशन करा सकते हैं। ये नॉन स्टैट्यूटरी है, कोई एक्ट के हिसाब से नहीं हो रही है कोई। अब देखो ये मैंने नीचे नोट दिया है तुम्हारे सबके कि आईसीआई एसएम के अंदर अभी ये नहीं दे रखा, केवल नाम दे रखा है कि ये ये है, और यहाँ पे लिखा हुआ है कि सेक्शन 210, 212, 213 ये self paced module set A के अंदर है, बाकी ऊपर डिटेल नहीं दे रखी है आईसीआई ने, ठीक है। ये दोनों का नहीं दे रखा है, मतलब स्टैट्यूटरी ऑडिट के स्टैट्यूटरी वाला नहीं दे रखा, नॉट इन ऑडिट ऐसा मैंने लिख भी रखा है, ऑडिट ऑडिट के स्टडी मटेरियल में नहीं है ये, ठीक है ना। पर मैंने तो दे दिया तुमको एक बार, ठीक है। तो अब तुम एक बार तुम्हारे वहाँ पे सेल्फ पेस मॉड्यूल में पढ़ लेना, आशा करता हूँ। पर मैं एक बार ओवरव्यू दे देता हूँ इसको, थोड़ा फटाफट से उड़ाऊंगा। मैं क्या करूँगा, फटाफट से उड़ाऊंगा कि ओवरव्यू दे दूँ, क्योंकि भाई ऑडिट का पार्ट अब पता नहीं कम बचा है तुमको, लो में पढ़ाते, लो में पढ़ाते नहीं तो लो में पढ़ा होगा तुमने, बाकी मुझे पता है सो लो तुमने कैसे करी होगी तो। पर ठीक है चलो, सेक्शन दो सौ, दो सौ बारह, दो सौ तेरह दोनों डील करते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर कर सकता है कि भाई इस कंपनी की इन्वेस्टिगेशन करो, इस कंपनी में कुछ खराबी चल रही है, आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करो। दो सौ दस के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट, तीनों के इसके अंदर मे में वर्ड है, क्या कर रहे हैं मे में, मतलब करवा सकता है, कंपलसरी कहाँ पे भी नहीं है। मे ऑर्डर इन्वेस्टिगेशन, मे मे तीनों केस के अंदर मे में, थर्ड वाले के अंदर ट्रिब्यूनल कराएगा, थर्ड वाले के अंदर ट्रिब्यूनल कराएगा। यहाँ पे दोनों केस के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट करा रहा है, यहाँ पे ट्रिब्यूनल कराएगा इन्वेस्टिगेशन, ठीक है ना। तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट बोल सकता है कि इस कंपनी की ऑडिट करो, इस कंपनी की इन्वेस्टिगेशन करो जब किसी ने उस कंपनी की शिकायत करी है, या वो खुद से भी कर सकता है, खुद से भी कर सकता है। कब कर सकता है खुद से? जब पब्लिक इंटरेस्ट में, जब पब्लिक इंटरेस्ट में कि पब्लिक का इंटरेस्ट कहीं पे खराब हो रहा है तो उस कंपनी की ऑडिट करो, या फिर किसी ने उसकी स्पेशल रिजोल्यूशन पास करा है, कंपनी वालों ने खुद ने स्पेशल रिजोल्यूशन पास करके बोला है कि इस कंप-, हमारी कंपनी का हमारी कंपनी का इन्वेस्टिगेशन करो, यहाँ पे कुछ गलती चल रही है, तो कंपनी के वालों ने खुद ने स्पेशल रिजोल्यूशन पास करा है, या फिर वो सेंट्रल गवर्नमेंट खुद करा रहा है, या फिर उसको रिपोर्ट आई है रजिस्ट्रार या फिर इंस्पेक्टर से, रजिस्ट्रार या फिर इंस्पेक्टर से रिपोर्ट आई है कि इस कंपनी की गड़बड़ी चल रही है, इस पर इन्वेस्टिगेट करो, तो मे ऑर्डर कंपलसरी नहीं है, ठीक है ना। सेम यहाँ पे ना सेंट्रल गवर्नमेंट एसएफआईओ को अपॉइंट कर सकता है, सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को, वो आके भी इसकी इन्वेस्टिगेशन कर सकता है। सेम जो तीन केस पड़े वो तीन के तीन केस से रिपोर्ट रजिस्ट्रार से स्पेशल रिजोल्यूशन पब्लिक इंटरेस्ट, एक फोर्थ वाला पॉइंट और आ गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट के कोई डिपार्टमेंट है लाइक इनकम टैक्स वगैरह, वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट को अपील कर सकते हैं कि भाई इसके खिलाफ तुम इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर पास करो। ट्रिब्यूनल भी ऑर्डर पास कर सकता है जब स्पेसिफाइड नंबर ऑफ मेंबर, कुछ स्पेसिफाइड नंबर ऑफ मेंबर होते हैं ना, one fifth of member, one tenth of member, वो लिमिट होती है कि अगर इतने लोगों ने बोला कि इसकी इन्वेस्टिगेशन करनी है इस पर, तो ट्रिब्यूनल इन्वेस्टिगेशन उस पर लगवा सकता है, तो ट्रिब्यूनल उस पर इन्वेस्टिगेशन करवा सकता है कि अगर जब स्पेसिफाइड नंबर ऑफ मेंबर ने बोला है या फिर कोई दूसरे बंदे ने भी बोला है तो वो करवा सकता है। क्या बोला है कि भाई उस पर इन्वेस्टिगेशन कराओ, क्योंकि ये धंधा चला रहे हैं ना, वो उनका इंटेंशन ये धंधा करने का कि उनको डिफ्रॉड करना है, क्रेडिटर के साथ फ्रॉड करना है, क्रेडिटर्स वगैरह के साथ फ्रॉड करना है, या किसी भी कंपनी किसी भी फ्रॉडुलेंट या फिर अनलॉफुल पर्पज से चल रही है, कंपनी फ्रॉडुलेंट चल रही है या फिर अनलॉ पर्पज से चल रही है, तो उस पर इन्वेस्टिगेशन करा सकते हैं, ठीक है ना। ये पॉइंट एमसीक्यू या केस सीनियर में बहुत आ सकता है, मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है ये वाला, कि हमेशा जब इंस्पेक्टर अपॉइंट करोगे ना ऊपर वाले के केस के अंदर, तो हमेशा इंडिविजुअल बंदा ही अपॉइंट होगा, कभी फर्म बॉडी कॉर्पोरेट अपॉइंट नहीं सकती। केस सीनियर में आ गया ए लिमिटेड को अपॉइंट कराया आपने, तो वहां पे अपन को मना कर देना ए लिमिटेड इन्वेस्टिगेटर बन ही नहीं सकता है, केवल भाई इन्वेस्टिगेटर हमेशा इंडिविजुअल पर्सन को ही बना सकते हो आप, इंडिविजुअल पर्सन मतलब body corporate, other association, firm वगैरह इनको नहीं बना सकते। ये भी नहीं है भाई साहब अपने कोर्स के अंदर। पर अब मैं एक बार चलो ये बता देता हूँ तुमको कि जनरल अप्रोच क्या होती है। तो कोर्स में अब ये मतलब अभी पता नहीं, चलो ओल्ड कोर्स के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है, ओल्ड लिखा हुआ है मैंने कि जनरल अप्रोच क्या होती है इन्वेस्टिगेशन। जब 210 और 213 के अंदर आपको इन्वेस्टिगेशन करना है ना, ये अपना बड़ा 210 213 इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन करना है, तो आपको क्या अप्रोच रखनी है एज एन इन्वेस्टिगेशन, आपको इन्वेस्टिगेटर आपको क्या अप्रोच करनी है टीएसपी पर। इसमें आपको याद रखना है टीएसपी पर मतलब ना इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन ना अपन डीएसपी, डीएसपी इन्वेस्टिगेशन करने आया था और डीएसपी पर खुद पे इन्वेस्टिगेशन हो गया, डीएसपी पर खुद पे इन्वेस्टिगेशन, डीएसपी होता है ना पुलिस वाला डीएसपी, डीएसपी पर खुद पे इन्वेस्टिगेशन हो गया, डीएसपी पर खुद पे इन्वेस्टिगेशन हो गया, डीएसपी पर खुद पे इन्वेस्टिगेशन हो गया, डीएसपी पर खुद पे इन्वेस्टिगेशन, डी को टी कर देना, तो यहाँ पे डी को टी कर देना, तो डी को टी कर दो तो terms of reference, D S, S से स्कोप ऑफ इन्वेस्टिगेशन, पी से पीरियड ऑफ इन्वेस्टिगेशन, फिर आप डी एस पी, पी से पीरियड हो गया, फिर आपसे पी से प्रोग्राम, पी से प्रोग्राम, पी ई, ई से एक्सपर्ट, ई से एक्सपर्ट, आर से रिपोर्ट इशू करना, आर से रिपोर्ट इशू करना। तो डीएसपी पर खुद पे इन्वेस्टिगेशन हो गया। तो एक इन्वेस्टिगेशन जब इन्वेस्टिगेटर ऑफिसर अब इन्वेस्टिगेशन करने आएगा तो उसकी क्या अप्रोच होगी वो बता रखा है इन्वेस्टिगेशन के अंदर। दो सौ दस दो सौ तेरह के अंदर जब भी आएगा वो इन्वेस्टिगेशन करने, तो उसकी क्या अप्रोच होनी चाहिए दो सौ दस दो सौ तेरह की इन्वेस्टिगेशन करने। टर्म्स ऑफ रेफरेंस, सबसे पहले टर्म्स ऑफ रेफरेंस पड़ेगा, जिस भी बंदे ने उसको अपॉइंट करा है तो उसकी टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो भी इंगेजमेंट लेटर वगैरह होगा सारे डाउट क्लियर करेगा कि हाँ ये ये फलान डिग्रा है, तो सारे डाउट क्लियर करेगा कि बिल्कुल क्लियर है। स्कोप, अब वो देखा कि मेरा स्कोप क्या है, इन्वेस्टिगेशन मुझे क्या क्या चीजें चेक करनी है। टी से टर्म्स पढ़ लिया, एस से स्कोप ऑफ इन्वेस्टिगेशन देख लिया, पी से पीरियड, टी एस पी, पी से पीरियड कि मुझे किस कितने पीरियड तक की इन्वेस्टिगेशन करनी है, ऐसा कुछ लिखा हुआ है क्या टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में। टी एस पी पर, पी से प्रोग्राम, अब वो प्रोग्राम बनाएगा, मतलब प्लानिंग प्रोग्राम बनाएगा कि मैं वहां पे जाके डायरेक्ट मुंह उठा के चले तो नहीं जाएगा, पहले प्रोग्राम बनाएगा, पहले प्रोग्राम बनाएगा कि उसको इन्वेस्टिगेशन कैसे करनी है। पी ई, पी से पीरियड हो गया, फिर आप इस पी ई आर, पी से प्रोग्राम हो गया, ई से एक्सपर्ट, ई से एक्सपर्ट रखिएगा। वो देखा क्या मुझे इसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एक्सपर्ट की रिक्वायरमेंट है क्या, क्या भाई मैं इसकी इन्वेस्टिगेशन सही से नहीं कर पाऊंगा, मेरे को नहीं आती है कुछ चीज़ें, यहाँ पे मुझे वैल्यूअर की जरूरत है, रजिस्टर वैल्यूअर की जरूरत है, एक्चुअरी की जरूरत है, तो क्या मुझे एक्सपर्ट की जरूरत रखनी पड़ेगी क्या, तो मुझे वो देखना पड़ेगा। पी ई आर, आर से रिपोर्ट, आर से report, legal requirement and investigation report. अब फाइनल जो रिपोर्ट होगी ना वो रिपोर्ट में इशू कर दूंगा। तो टी एस पी पर खुद पर इन्वेस्टिगेशन हो गया, टी से टर्म्स ऑफ रेफरेंस, एस से स्कोप ऑफ, एस से स्कोप, पी से पीरियड, पी से पीरियड, फिर पी से प्रोग्राम, ई से एक्सपर्ट और आर से इन्वेस्टिगेशन इनटू ओनरशिप। अब ये तो यार बिल्कुल भी एसएम के अंदर नहीं है अपने ऑडिट के अंदर, पर ये ओनरशिप के लिए अपन इन्वेस्टिगेशन नहीं करते क्या सेक्शन 216 के अंदर कि कंपनी का असली में ओनर कौन है, असली ओनर कौन है वो पता लगाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर देती है कि कंपनी का असली ओनर कौन है वो तुम पता लगाओ, ट्रू पर्सन कौन है। पर्पस क्या है, ट्रू पर्सन फाइंड करना कि कौन असली में कंपनी में फाइनेंशियली इंटरेस्टेड है, कौन कंट्रोल कर रहा है असली में कंपनी की पॉलिसीज वगैरह को, कौन इसका बेनिफिशियल इंटरेस्ट है, कौन कंपनी में फाइनेंशियली इंटरेस्टेड है, कौन कंपनी की पॉलिसी को कंट्रोल कर रहा है, कौन इसका बेनिफिशियल इंटरेस्ट है, ठीक है। अब अपनी बारी है नॉन स्टैट्यूटरी इन्वेस्टिगेशन, जो अपना आईसीएसएम में पूरी अच्छे से दे रखा है ये वाला। तो अब सबसे पहले आएगा अपना फर्स्ट वाला पॉइंट आएगा इनकमिंग पार्टनर। फर्स्ट वाला क्या आएगा अपना भैया जी, इनकमिंग पार्टनर। मतलब इसके अंदर है कोई नया पार्टनर, लाइक सीए फर्म ही ले लो, सीए फर्म ही उठा के ले लो भाई, सीए फर्म ही बेटर अपना एग्जांपल ले लो। सीए फर्म के अंदर कोई नया पार्टनर इनवाइट कर रहा है कोई भी, तो भाई वो देखेगा, उसको इन्वेस्टिगेशन कराएगा। कोई भी बंदा डायरेक्ट किसी फर्म में जुड़ नहीं जाएगा पार्टनर, उसको इन्वेस्टिगेशन करानी पड़ेगी। पता चला फर्म में कोई लाइबिलिटी लगी हुई है और जैसे ही मैं पार्टनर बना वो लाइबिलिटी मेरे माथे भी चिपक गई है, मुझे भी वो चुकानी है, तो मुझे इन्वेस्टिगेशन करानी पड़ेगी कि फर्म कैसी है, फर्म के अंदर लाइबिलिटी कैसी है, एसेट कैसी है, फर्म के क्लाइंट फर्म के पास कितने सारे हैं, फर्म मेरे से गुडविल ले रही है कोई तो गुडविल की कैलकुलेशन सही कर रही है ना, फर्म के पास स्टाफ कंपिटेंट क्वालिफाइड स्टाफ है या नहीं है, मतलब उसको पूरी फर्म के बारे में इंफॉर्मेशन लेगा, डायरेक्ट पार्टनर नहीं चल जाएगा। तो उसको बहुत सारी चीजें देखनी पड़ेगी। फर्स्ट ही चीज होगी कि भाई वो मुझे पहले तो ट्रिक इसकी मैंने तोड़ रखा है यहाँ पे, एक ये एक ये, कुछ सेक्शन इसको, कुछ सेक्शन इसको, कुछ सेक्शन इसको मैंने तोड़ रखा है, ऐसे याद करना है। अब देखो जैसे यहाँ पे बारह पॉइंट है, जैसे मैं हर बार बोलता हूँ वापस बोल देता हूँ भाई तुमको भूल जाते हो, मुझे पता है भुल्लू करो तुम तो गजनी की मेमोरी लेके बैठे अपन लोग। तो भाई ना बारह पॉइंट, बारह के बारह रट्टा नहीं मारने, रटने कितने, पांच से छह, समझने सारे, समझने सारे, पढ़ने सारे, पर रटने पांच से छह है, क्योंकि एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स का क्वेश्चन आएगा पांच से छह, तो इतना बर्डन लेके मत चलना वरना पूरी ऑडिट कंप्लीट नहीं होती, मतलब पूरी ऑडिट याद नहीं होगी ना। तो पांच से छह रट के आओ, पांच से छह रटो सारे पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, पर समझने सारे, क्योंकि एमसीक्यू कहीं से भी आ सकता है, ये पॉइंट तुम भूलना नहीं है ना। तो चलो अपन पांच छह पॉइंट ऐसे ही याद कर दूंगा, ऐसे याद करा दूंगा इसको। सबसे पहले तो भाई मुझे पार्टनर ले रहे, मैं एक गोचू सा इंसान हूं, मेरे को पार्टनर ले क्यों रहे? पहले तो मैं ये सोचूंगा मेरे को पार्टनर ले क्यों रहे, मैं तो गोचू सा हूं, मुझे कुछ आता ही नहीं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन होगा मेरे को पार्टनर ले क्यों रहे, reason for admitting partner, reason for admitting में ऐसे पार्टनर, और क्या उनके पार्टनरशिप में डीड में क्लोज है क्या कि वो नया पार्टनर ले सकते हैं, रीजन फॉर एडमिटिंग पार्टनर, और क्या वो ले सकते हैं क्या पार्टनरशिप में क्लोज है क्या ऐसा।
तो रीजन भाई मुझे वो पार्टनर ले क्यों रहे, मैं तो गोचू सा हूँ, मेरे को ना कुछ एक्सपर्टाइज है ना कुछ है, मेरे को वो रीजन क्या है पहले मैं सबसे पहले यही देखूंगा मैं, क्या पार्टनरशिप डीड में कोई स्पेशल क्लोज है क्या, पार्टनर जो एडमिशन अलाउ करता है नए पार्टनर की, वो मुझे देखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद मुझे पार्टनरशिप फर्म के बारे में देखना पड़ेगा, पार्टनरशिप के बारे में पता करना पड़ेगा कि अब मैं जा रहा हूँ फर्म के अंदर तो पार्टनरशिप फर्म की ग्रोथ कितनी है, पार्टनरशिप फर्म की हिस्ट्री क्या है, कोई हिस्ट्री ऐसी तो नहीं है कि आए दिन क्राइम के अंदर घुसी रहती है, उसकी ग्रोथ कितनी है, वो सब चीज़ें मुझे इसमें इवेल्यूएट करनी पड़ेगी कि पार्टनरशिप फर्म की हिस्ट्री क्या है, ग्रोथ क्या है, पार्टनरशिप फर्म की पूरी पार्टनरशिप डीड पढ़ूंगा, पूरी बेसिक चीज़ें किसी पार्टनरशिप फर्म में जा रहा हूँ पूरी डीड पढ़ूंगा कि कितना कैपिटल रेशियो है इनका, किसने कितनी कैपिटल लगाई, ड्रॉइंग की क्या पॉलिसी है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा क्या, फलाना डिग्रा, सब चीज़ें पढ़ूंगा मैं, सारी चीज़ें पढ़ूंगा उसकी, ठीक है, बेसिक चीज़ें। तो ये दो पॉइंट पहले मुझे पार्टनर ले क्यों रहे, पार्टनरशिप डीड अलाउ कर रही है क्या, ठीक है ना। उसके बाद मैं पार्टनरशिप के बारे में पढ़ूंगा, उसकी ग्रोथ हिस्ट्री क्या है कैसे है, वो मैं उसके बाद पढ़ूंगा। फिर उसके बाद ना मैं पार्टनरशिप के इसके वैसे तो आपने हो गए यहाँ पे चार पॉइंट, फिर उसके बाद बहुत याद इजीली याद होंगे। Balance sheet P and L item मैं चेक करूंगा पूरी फर्म के, पूरी फर्म के बैलेंस शीट कि फर्म के पास कितनी बैलेंस शीट में कितनी असेट्स है, कितना प्रॉफिट है, क्या सेल्स है, कितनी ग्रोथ है, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, कोई ऐसी लाइबिलिटी तो नहीं है ना, कोई ऐसी लाइबिलिटी तो नहीं है ना जिसमें मैं भी फंस सकता हूँ। तो asset, liability, capital, return, profit, ये सब चीज़ें मैं चेक करूंगा, नेटवर्थ वगैरह सब चीज़ मैं उसकी चेक करूंगा। मैं प्रॉफिटेबिलिटी में चेक करूंगा उसकी ड्यूरिंग द ईयर, उसकी असेट लाइबिलिटी पोजीशन चेक करूंगा, ये बैलेंस शीट आइटम हो गया असेट लाइबिलिटी, कोई भी लोन फाइनेंस उसने ऐसा ले रखा है तो उसकी टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ूंगा कि मैं ना फंस जाऊं इस लोन की वजह से, ये बैलेंस शीट आइटम हो गया, ये पी एंड एल आइटम अपन ने पढ़ा ही था, ये पी एंड एल आइटम पढ़ा था अपन ने प्रॉफिटेबिलिटी वाला। कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल लीगल ऑब्लिगेशन, कोई भी ऐसी लीगल ऑब्लिगेशन है क्या फर्म की जिसमें आगे फ्यूचर में, लाइक लीगल ऑब्लिगेशन थी कि हम ना रेट्रोस्पेक्टिवली जितनी भी वेजेस दे रहे हैं रेट्रोस्पेक्टिवली दस परसेंट वेजेस बढ़ा देंगे हम आपकी, तो उस पर पता चला कोई लीगल ऑब्लिगेशन है, उस वजह से पूरी अब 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 तो पुराना वाला इफेक्ट भी इस बार आएगा पीएनएल के अंदर, तो दस परसेंट सैलरी दस सालों की अगर अपन बढ़ा देंगे तो कितना इंपैक्ट पड़ेगा इस बार। तो कोई भी लीगल ऑब्लिगेशन ऐसी है क्या, कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन जो अपने पहले से ऑब्लिगेशन कर रखा था कि हम आपके दस साल बाद दस परसेंट बढ़ा देंगे, तो अपने पहले से वो कर रखा था, तो इस बार बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा अपने पे। बैलेंस शीट में दोनों इंपैक्ट पड़ेगा। प्लस कैपिटल चेक करेंगे, कैपिटल पे कितना रिटर्न मिल रहा है, कैपिटल एम्प्लॉयड चेक करेंगे उस पर कितना रिटर्न रिटर्न मिल रहा है, कि मैं दस लाख रुपए की कैपिटल लगाता रहा हूँ उस पर कितना मुझे रिटर्न मिल रहा है। अगर मैं दस लाख और कहीं पे लगाता, मैं पार्टनर आने के पहले सोचूंगा कि मैं दस लाख और कहीं लगाता तो पता था मुझे एफडी का रिटर्न इससे अच्छा मिल रहा है, एफडी का रिटर्न अच्छा अच्छा मिल रहा है, तो ये भी चेक करना पड़ेगा। बैलेंस शीट आइटम हो गया, ठीक है ना। तो मुझे profitability, asset, liability, loan and finance की टर्म्स क्या है, लोन फाइनेंस और ये लीगल ऑब्लिगेशन, ये दोनों लोन फाइनेंस और लीगल ऑब्लिगेशन कोई ऐसी है क्या, कैपिटल, कैपिटल कितनी लगानी है उस पर रिटर्न मुझे कितना मिल रहा है, सारी बैलेंस शीट और पी एंड एल आइटम मैं यहाँ पे चेक कर लूंगा। फिर एक है कि मैं उसका क्लाइंट और स्टाफ देखूंगा, क्लाइंट और स्टाफ देखूंगा कि अभी उसके पास कितने एट प्रेजेंट क्लाइंट और ऑर्डर्स है, ऑर्डर्स और क्लाइंट कितने हैं उसके पास, और उसके पास स्टाफ कितना है, स्टाफ क्वालिफाइड, क्वालिफाइड स्टाफ तो है ना, मतलब क्वालिफाइड स्टाफ नहीं हो तो ज़्यादा टाइम फर्म टिकने नहीं वाली।
उसके पास ऑर्डर्स कितने अभी हाथ में और क्लाइंट कितने हैं, और जो भी अभी इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट है, मतलब जो ऑर्डर है, ऑर्डर या इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट जो भी ऑर्डर्स है, अभी फर्म हमारी रिकंस्टिट्यूट होने वाली है ना, मैं नया पार्टनर आ जाऊंगा, तो जितने भी इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट थे क्या वो ट्रांसफर होंगे क्या नई फर्म के अंदर? अभी हमारे रिकंस्टिट्यूट हो जाएंगे तो क्या वो रिकंस्टिट्यूट होने के बाद नए उस फर्म में ट्रांसफर होंगे क्या? ऑर्डर इन हैंड कितने हैं, इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट ट्रांसफर होंगे क्या? क्वालिटी ऑफ की पर्सनल, जो भी की पर्सनल है उनकी क्वालिटी क्या है, की पर्सनल की क्वालिटी क्या है, जो भी एम्प्लॉय वगैरह है, ठीक है सर। तो अपने क्या पढ़ा इसके अंदर, अपने सारे के सारे पॉइंट पढ़ना है अच्छे से, एमसीक्यू में कुछ भी आ सकता है, ठीक है ना। तो अपने क्या पढ़ा है सर, सबसे पहले मेरे को पार्टनर लेकर मैं तो कोशिश इंसान और क्या पार्टनरशिप डीड अलाउ करेगी कोई ऐसा क्लोज है क्या। फिर उसके बाद अपने उसकी ग्रोथ हिस्ट्री पढ़ी, ग्रोथ हिस्ट्री के अंदर अपने दो पॉइंट पढ़े थे कि भाई पार्टनरशिप डीड एक तो पूरी अच्छे से पढ़ेंगे, कैपिटल वगैरह सब कुछ, उसके बाद उसकी ग्रोथ और हिस्ट्री क्या है वो भी पढ़ेंगे अपन। बैलेंस शीट आइटम सारी चेक करिए अपन ने, प्रॉफिटेबिलिटी, एसेट लाइबिलिटी, उसके लीगल ऑब्लिगेशन अपन ने चेक करी, लोन फाइनेंस चेक करा, कैपिटल एम्प्लॉयड चेक करा अपन ने, और उसके बाद अपन ने देखा कि उसका क्लाइंट स्टाफ कैसा है, क्लाइंट की जो ऑर्डर वगैरह है वो नई फर्म में ट्रांसफर होंगे क्या, और quality of key personnel employees कैसे है, ये बढ़िया, ठीक है सर। अब valuation of share of private company है, फटाफट से उसको उड़ा देते हैं, ऐसा कुछ है नहीं कि कभी भी शेयर्स वैल्यू करने प्राइवेट कंपनी के तो कैसे करने हैं, दो मेथड दे रखे, नेटवर्थ बेसिस पे आप कर सकते हो। नेटवर्थ बेसिस पे कैसे वैल्यू करते हैं भाई शेयर को, net worth divide by number of shares, ये हो गए आपके शेयर्स वैल्यू। तो नेटवर्थ की कैलकुलेशन आपको अच्छे से चेक कर लेनी है कि नेटवर्थ के अंदर आपने गुडविल का अमाउंट इंक्लूड कर लेना, नॉन ट्रेडिंग असेट है जैसे इन्वेस्टमेंट जिसको आप ट्रेड नहीं कर रहे हो, आप बेचते नहीं हो उसको, तो इन्वेस्टमेंट वगैरह है उसको भी आप इंक्लूड कर लेना नेटवर्थ निकालते वक्त। हर असेट को रिवैल्यू कर लेना प्रॉपर से, उसके बाद नेटवर्थ में इंक्लूड करना, उसके बाद नेटवर्थ में कि अच्छे से अभी जो मार्केट वैल्यू चल रही है वो निकालने के बाद करना। गुडविल को किस अमाउंट पे लेना है वो डिपेंड करेगी कि कितना सुपर प्रॉफिट अपन फ्यूचर में कमा सकते हैं, उस अमाउंट उस अमाउंट को गुडविल पे लेके आपको नेटवर्थ पे जोड़ना है, ठीक है। फर्स्ट मेथड अपन ने नेटवर्थ बेसिस पे पढ़ लिया, सेकंड यील्ड बेसिस पे। फर्स्ट नेटवर्थ बेसिस पे शेयर्स की कैलकुलेट करने का वैल्यू, अब यील्ड बेसिस पे कुछ ही नहीं। अब तुमने एसएफएम में सब कुछ पढ़ा हुआ है, एसएफएम क्या तुम्हारा एएफएम हो गई ना, अभी तो एएफएम हो गई तुम्हारे, तो एएफएम में तुमने पढ़ा हुआ है उसके अंदर कि भाई present value of all the future cash outflow ले लेते हैं अपन, उस हिसाब से जितना भी प्रेजेंट वैल्यू प्रेजेंट वैल्यू कितना अपन कमाने वाले डिविडेंड या फिर कैपिटल एप्रिसिएशन जो भी होने वाला है उस शेयर से, तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेंगे अपन, तो अपनी शेयर्स की वैल्यू आ जाएगी उसकी प्रेजेंट वैल्यू। तो डिविडेंड वगैरह जितना भी अपन अर्न करने वाले हैं, कैपिटल एप्रिसिएशन अर्न करने वाले, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालो अच्छे से डिस्काउंटिंग रेट पर। एवरेज प्रॉफिट निकालो पहले पिछली कंपनी के पाँच सात साल का, वो निकालो अप्रोक्सीमेटली, तो कितना आपने अर्न करा है उस हिसाब से फ्यूचर में कितना अर्न करने वाले हो वो आपको पता पड़ जाएगा। तो उसको कैपिटलाइज कर दो रीजनेबल रेट पे, मतलब उसको कैपिटलाइज कर दो, तो मतलब जितना भी फ्यूचर में अपन प्रॉफिट अर्न करने वाले हैं उसको प्रेजेंट वैल्यू निकालो कि ये प्रेजेंट वैल्यू पे ले आओ, प्रेजेंट वैल्यू पे ले आओ, प्रेजेंट वैल्यू पे ले आओ, उसको कैपिटलाइज कर दो, मतलब प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो, फिर divide by number of share कर दो, divide by number of shares कर दो, सीधी बात है। प्रेजेंट वैल्यू निकालनी पड़ेगी, राइट टू रिसीव, जो डिविडेंड का अपना राइट हो गया रिसीव करने का फ्यूचर में, उसकी भी प्रेजेंट वैल्यू में उसको भी कंसीडर करना पड़ेगा कि हाँ भाई ये डिविडेंड भी तो अब अपन को मिलना ही मिलना है। राइट टू रिसीव डिविडेंड जब स्टेब्लिश हो जाए तब अपन को उसमें इंक्लूड करना पड़ेगा, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल दो।
अब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट टाइप है वापस से कि भाई बैंक जब किसी को लोन देता है, बैंक जब किसी को लोन देता है तो वो क्या इन्वेस्टिगेशन करेगा? भाई बैंक किसी को भी लोन देगा तो इन्वेस्टिगेशन करेगा ना, ऑफकोर्स किसी को मुंह उठा के हर कोई आए तो लोन थोड़ी ना दे देगा, वो इन्वेस्टिगेशन कराएगा। तो ये बहुत बेसिक चीज़ है, बहुत बेसिक चीज़ है। फर्स्ट में तो क्या, पहले फर्स्ट तो यही बेसिक, बिल्कुल फर्स्ट में तो कुछ बेसिक चीज़ें देखेगा, उसके बाद balance sheet P and L check करेगा, balance sheet P and L ratio. पहले तो फर्स्ट में कुछ बेसिक चीज़ें देखेगा, फिर ये income statement, balance sheet item वो सब देखेगा। तो बेसिक चीज़ों में वो क्या देखेगा, तो इतने सारे पॉइंट याद थोड़ी ना करने हैं भाई, पाँच छः मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, पर मैं तुमको याद कराऊंगा मैं तो एक बार। सबसे तो लोन लेने आएगा बंदा तो उसको देखेंगे तेरा, देखो लोन लेना क्यों है, घर के लिए लेना है, कार के लिए लेना है, धंधा चलाने के लिए लेना है। पहले तो अपन देखेंगे पर्पस क्या है तेरा लोन लेने का, पर्पस क्या है तेरा लोन लेने का, पर्पस क्या है, तेरी औकात भी है क्या, तेरी औकात भी है क्या कि तू उसको रीपे कर पाएगा, तेरी औकात भी है क्या तू उसको रीपे कर पाएगा। पर्पस क्या है, बैंक वाला पूछेगा कि पर्पस क्या है, तेरे को लोन चाहिए, तेरी औकात भी है क्या, फाइनेंशियल स्टैंडिंग क्या है तेरी, और तेरी ग्रोथ क्या है बिजनेस की, इससे तेरी औकात पता पड़ेगी, इससे तेरी औकात पता पड़ेगी। फाइनेंशियल स्टैंडिंग, रेपुटेशन क्या है तुम्हारे बिजनेस की, डायरेक्टर की, ऑफिसर की, कंपनी की, ये सब तुमको देखना पड़ेगा। पर्पस क्या है लोन लेने का और तेरी औकात क्या है, औकात फाइनेंशियल स्टैंडिंग क्या है, और history of growth and development की, पिछले पाँच सालों में तेरी कितनी ग्रोथ डेवलपमेंट हुई है, मतलब तेरी औकात पता पड़ेगी उससे मेरे को। तो बैंक वालों को औकात पता पड़ेगी, तेरे तेरी पर्पस क्या है लोन लेने का और तेरी औकात भी है क्या लोन को रिपे करने के लिए, फाइनेंशियल स्टैंडिंग और history of growth, financial standing और हिस्ट्री ऑफ ग्रोथ। पर्पस क्या है और ग्रोथ वगैरह आपकी होगी नहीं होगी, ठीक है ना, ग्रोथ वगैरह आपको देखनी पड़ेगी। पर्पस क्या है और फाइनेंशियल स्टैंडिंग ग्रोथ वगैरह क्या हो आपकी, मतलब औकात क्या है आपकी, पर्पस क्या है लोन लेने का, तेरी औकात भी है क्या तो इसको रीपे भी कर पाएगा, तेरी औकात भी है क्या इसको रीपे भी कर पाएगा। तो शेड्यूल ऑफ रीपेमेंट की तुम देखो कब क्या रीपे करेगा उसका शेड्यूल बना के दूंगा, वो एग्री कर लेना, ठीक है। तो ये पांच पॉइंट अपने वैसे यहाँ पे ही कंप्लीट हो गए, चार पॉइंट यहाँ पे ही कंप्लीट हो गए। एक पांचवा में देख लो कि जो भी बंदा लोन ले रहा है वो एम ओ ए ओ ए के अंदर ऑथोराइज है ना, वो बंदा कभी जीवन में उसकी पहले कभी भी किसी बैंक ने उसकी लोन की एप्लीकेशन रिजेक्ट करी हो, किसी बैंक में गया हो और बैंक में लोन एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया तो उसका क्या रीजन था, क्यों रिजेक्ट करा था, फलाना डिगरा। पर्पस क्या है, क्यों लोन ले रहा है, तेरी औकात भी है क्या, फाइनेंशियल स्टैंडिंग और हिस्ट्री ऑफ ग्रोथ, और अगर तू रीपे कब करेगा, मतलब repayment schedule, repayment schedule authorise है क्या एम ओ ए ओ से, और रिजेक्ट कभी किसको कराता है क्या। पी एंड एल चेक करेंगे, बैलेंस शीट चेक करेंगे और P and L balance sheet के साथ साथ अपन रेशियो भी चेक कर लेंगे। P and L balance sheet के साथ साथ अपन रेशियो भी चेक कर लेंगे। बैंक वाला ये सब चेक करेगा, P and L balance sheet ratio बहुत बेसिक चीज है। लोन लेने जाओगे तो आपको उसके अपना P and L balance sheet देना पड़ेगा ना, बैंक वाले को लोन लेने जा रहे हो तो, तो P and L balance sheet check करेगा। पी एंड एल को क्या करेगा, वो आपसे कंडेंस इनकम स्टेटमेंट मांग लेगा लास्ट पांच साल का, लास्ट पांच साल का कंडेंस मतलब इस समरी कि लास्ट पांच साल में तुम्हारी कैसी ग्रोथ थी, क्या थी, वो सब आप उसको दो। बैंक वाला उस तुमसे मांग लेगा, कंडेंस्ड इनकम स्टेटमेंट मांग लेगा आपसे लास्ट पांच सालों का, उसको फिर उसको अच्छे से एनालाइज करेगा, ठीक है। एक तो ये मांग लिया पी एंड एल, और एक बैलेंस शीट भी। बैलेंस शीट के अंदर क्या है भाई, बैलेंस शीट में जो अपने पढ़ा था ना पहले, जो चीजें दिमाग में आ रही है, fix asset, investment, investment, current asset के अंदर क्या होती है, ट्रेड रिसीवेबल होता है, इन्वेंट्री होती है, फिर लाइबिलिटी के अंदर जो भी आ रही है current liability, contingent liability, provision, capital, जो दिमाग में आ रहा है सब डाल दो, सब डाल दो, मैं बोल रहा हूँ वो सब आ जाएगा इसके अंदर। फिक्स असेट हो गया असेट के अंदर, फिर एक करंट असेट के अंदर इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट हो गया, फिर एक इन्वेस्टमेंट हो गया, अब लोन्स एंड लाइबिलिटी में अंदर आ गया तुम तुम्हारा लोन के अंदर अनसिक्योर्ड सिक्योर लोन भी होगा और एक लोन साइड में मतलब लाइबिलिटी साइड में लोन भी होता है, प्रोविजन भी होता है, लोन भी होता है, प्रोविजन भी होता है, प्रोविजन भी आ गया, उसके अलावा कोई अदर लाइबिलिटी बची है वो भी आ गई, ये बैलेंस शीट आइटम हो गई, उसके नीचे कोई कंटिंजेंट लाइबिलिटी तो वो भी आ गई, इंश्योरेंस का शेड्यूल भी आ जाओ, ये सब चीज़ें चेक करेगा। तो जितने भी बैलेंस शीट आइटम को याद आ रहे थे उस हिसाब से तुम इसको बना सकते हो आंसर को। तो ऊपर अपन एसेट कवर कर लिए, current asset, fix asset, investment, फिर यहाँ पे लोन, प्रोविजन, अदर लाइबिलिटी और कंटिंजेंट लाइबिलिटी यहाँ पे कवर हो गई। तो बैलेंस शीट के अंदर अपन को क्या चीज़ चेक करना पड़ेगा, फिक्स एसेट के अंदर देखना पड़ेगा कि फिक्स एसेट के पूरी डिस्क्रिप्शन डाल, आप बैंक को उठा के दे दो कि उसका हमारे पास कितनी फिक्स एसेट है, कितना डेप्रिसिएशन लगा है, कितनी साल की अभी लाइफ इनकी और बाकी है, वो सब पूरा का पूरा इनको दो। वो देखेगा कि फिक्स एसेट को रिवैल्यूएशन प्रॉपर्ली करा है नहीं करा है, उसके ऊपर कोई ऑलरेडी चार्ज रख के उसको कभी आपने लाइबिलिटी लेके उसको मतलब उसको किसी को गिरवी रखा के आपने लोन तो नहीं दे रखा है ना, इनकम्बेंट करा के प्लान डिग्री उस पर डेप्रिसिएशन कैसा लगा है, ग्रॉस वैल्यू क्या है, इन्वेंट्री आपकी कोई स्लो मूविंग तो नहीं है, आपकी बिकी नहीं रही है, ट्रेड रिसीवेबल के अंदर आपका कोई ऐसा तो नहीं है जो बैड डेप्ट होने वाला है, पैसा नहीं मिलेगा, इन्वेस्टमेंट आपने कोई भी ऐसा इन्वेस्टमेंट तो नहीं कर रखा है ना भाई साहब, मतलब क्या कोई भी आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो उसको नॉमिनल जो रेट है उस पर वैल्यू कर रखा है, मतलब मार्केट रेट चल रही है उस पर वैल्यू कर रखा है, सिक्योर अनसिक्योर लोन आपने कितने ले रखे, किसके अगेंस्ट ले रखे है, आपने टैक्सेशन की प्रॉपर लाइबिलिटी बना रखी है, अदर लाइबिलिटी भी आपने रिकॉग्नाइज कर रखी है, कोई भी कंटिंजेंट लाइबिलिटी तो आपने हमको डिस्क्लोज कर दी है, छुपाई नहीं है, इंश्योरेंस आपने सब जगह का करा रखा है, सब चीज़ें सही चीज़ देखिएगा। तो पी एंड एल उसने पाँच साल का उठाया और वो एक रेशियो भी चेक करेगा, बैलेंस बैंक वाला रेशियो भी चेक करेगा। रेशियो की कोई भी तीन चार रेशियो तुम ये देख लो, current asset to current liability ratio, equity to long term debt ratio, सारे रेशियो को जो भी तुम आते हैं, equity to loan ratio, sales to book debt, return on capital employed, sales to fix asset, equity to fix asset. तो सेल्स सेल्स दो तो सेल्स वाले हो गए, sales to book debt, sales to fix asset, तीसरा सेल्स का हो गया सेल्स टू एवरेज इन्वेंट्री, तीन तो सेल्स के हो गए, करंट एसेट करंट लायबिलिटी अपन को वैसे ही आता है, क्विक एसेट क्विक लायबिलिटी अपन को वैसे ही आता है, return on capital employed, equity to fix asset, कुछ भी तुम यहाँ पे देख लेना, ठीक है। और बाकी वो एनुअल सेल का ब्रेकअप देखेगा प्रोडक्ट वाइज की, आपका एनुअल सेल जो भी हुई ना वो प्रोडक्ट वाइज दिखेगा, कौन से प्रोडक्ट ने, आप दस प्रोडक्ट बनाते हो, दस प्रोडक्ट में से कौन से प्रोडक्ट ने कितनी ज्यादा आपको, दस प्रोडक्ट में कौन से प्रोडक्ट ने कितनी आपको सेल आपको दी है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, एसेट लायबिलिटी कैसे वेरीफाई करोगे आप लोन दे रहे हो तो, ठीक है ना। हाँ जी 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 हाँ जी। Investigation, जब आपको कोई भी धंधा खरीदना है, आपको धंधा खरीदना है, जब आपको कोई प्रोपराइटरी या फिर पार्टनरशिप फर्म खरीदनी है, प्रोपराइटरी या पार्टनरशिप फर्म खरीदनी है, तब आप जनरली क्या चीजें चेक करोगे? अगर आपको कोई भी धंधा किसी का खरीदना है तो आपको उसको क्या क्या चीजें चेक करनी पड़ेगी। आपको उसमें क्या क्या चाहिए चेक करनी पड़ेगी। भाई मेरे को कोई भी धंधा खरीदना है ना, पहले मुझे देखना पड़ेगा वो बेच क्यों रहा है, पहले मुझे बेच क्यों रहा है। तो मैं एक समझ के चलो, लाइक एक अपने अपने तारक मेहता के जेठा भाई को लेके चलो। जेठा भाई अगर अपनी गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स बेच रहे हैं तो सबसे पहले देखेंगे वो बेच क्यों रहा है। तो चलो मैं खरीद रहा हूँ तो मुझे पहले ये देखना पड़ेगा वो बेच क्यों रहा है, कहीं गड़बड़ घोटाला तो नहीं है ना। तो रीजन क्या है भाई सेल्स का, वो क्यों बेचना क्यों चाह रहा है, उसकी दुकान वगैरह कुछ भी है, प्रोपराइटर या पार्टनरशिप, वो बेचना क्यों चाह रहा है, रीजन क्या है। बहुत बेसिक चीजें दिमाग में रखने चलिए। फिर अपन देखना पड़ेगा कि मेरे को क्या फायदा होने वाला है भाई इसके साथ नट्टू काका और बागा बावरी थे, नहीं बावरी तो अलग थी, मतलब नट्टू काका और बागा जी थे। तो अब वो जो उनका स्टाफ था, क्या वो उनका स्टाफ उनके लिए तो बहुत लॉयल था, क्या मेरे लिए भी उतना लॉयल रहेगा क्या? नहीं भाई, नट्टू काका बागा तो वो जहां सेठ जी जाएंगे उनके उन सेठ जी के साथ साथ जाएगा, तो क्या वो स्टाफ वेरीफाई रहेगा क्या? और क्या जो उसके कस्टमर थे वो कस्टमर भी मेरे से माल खरीदेंगे क्या? उनके कस्टमर एक थे, जैसे बबीता जी थी, बबीता जी सारे उनके फ्रेंड्स को सारा माल वासी दिलाती थी और खुद भी वैसे सामान खरीदती थी। तो क्या बबीता जी अब वापस मेरे से माल खरीदेगी या नहीं खरीदेगी, या फिर वो अब जेठा जी के पास दूसरी जगह चलेगी, मतलब उनके कस्टमर अब मेरे तो रहेंगे ही नहीं। तो मुझे देखना पड़ेगा कि जो स्टाफ उनका नहीं रहेगा, मेरा कस्टमर मेरा नहीं रहेगा, तो मुझे वो देखना पड़ेगा खरीदने के पहले कि फिर मेरे को क्या फायदा, स्टाफ भी नहीं रहा, कस्टमर भी नहीं रहा। प्लस और दूसरी चीज़ है कि अब जैसे अब गड़ा इलेक्ट्रॉनिक का हो सकता है कि उन्होंने रेंट पे ले रखी हो शॉप, तो उसका रेंट अब रिन्यू नहीं होने वाला हो, रिन्यू नहीं कराएगा लैंडलॉर्ड, अगर उसका अगर उसका जो लैंडलॉर्ड है वो रिन्यू नहीं करेगा तो उसके पास कोई पेटेंट टेक्नोलॉजी ऐसी है, उनके पास कोई एक टीवी थी ना, ब्लूबेरी मोबाइल या ब्लू चेरी मोबाइल, कौन सा मोबाइल था उनका, चेरी, ब्लू चेरी मोबाइल, तो उसका कोई पेटेंट टेक्नोलॉजी ऐसी कोई राइट्स थी उनके पास, जो अब वो क्या राइट एक्सपायर हो गया, वो रिन्यू नहीं हो पाया, तो तो ये सारी चीज़ें, तो फिर मेरे को खरीदने का मतलब क्या है, तो ये सारी चीज़ें मुझे देखनी पड़ेगी। तो भाई बेच क्यों रहा है पहले तो वो गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स, प्लस उसके जो बबीता जी मतलब उसकी कस्टमर और नट्टू काका बावरा, उनकी बावरी, उनके बागा बावरी, उनका स्टाफ, तो क्या स्टाफ का सपोर्ट मेरे को रहेगा क्या, कंटिन्यू रहेंगे क्या सर्विस में, क्या कस्टमर का सपोर्ट रहेगा या उनका कस्टमर उनका सपोर्ट विड्रॉ कर लेंगे वो। अब उसकी लेंथ ऑफ लीज, जो दुकान की लीज थी गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स की, वो रिन्यू हो ही नहीं रही। कोई भी पेटेंट था ब्लू चेरी मोबाइल का उसके पास, अब वो पेटेंट पता चला अब उसका एक्सपायर हो जाएगा, वापस रिन्यू नहीं होगा, तो वहाँ पे भी दिक्कत पड़ गई, फिर मैं क्यों खरीदूँ। वैल्यूएशन कैसे करनी है गुडविल की, कुछ चीज़ें उसमें दिमाग में रखनी पड़ेगी, ठीक है। बाकी ये पांच पॉइंट तुम्हारे यहाँ पे ही होगा, ठीक है सर। तो ये जब पार्ट, अब कोई लिमिटेड कंपनी खरीदनी है अपन को, अभी अपन ने पार्टनरशिप वगैरह खरीदी फर्म, अब कोई लिमिटेड कंपनी खरीदनी है तब क्या देखना पड़ेगा अपन को, ऊपर वाली चीज़ तो देखनी देखनी है हमेशा, उसके अलावा कुछ एडिशनल चीज़ देखनी पड़ेगी। एडिशनल बहुत ईजी है। तुमने कभी वर्किंग नोट देखा उसका शेयर कैपिटल का, शेयर कैपिटल का वर्किंग नोट देखा, तो वहाँ पे शेयर कैपिटल का वर्किंग नोट बनाते हैं नीचे अपन कभी भी बैलेंस शीट वगैरह में, तो वर्किंग नोट में लिखते हैं कि फाइव लाख की ऑथोराइज कैपिटल है। अब ऑथोराइज के अंदर से इशूड शेयर कैपिटल है वन लाख की, वन लाख की इशूड शेयर कैपिटल या जो भी मान लो तुम one lakh, two lakh, one point five lakh, whatever amount, उसके अंदर से पांच रुपए के सौ शेयर इशू करे हुए हैं, दस रुपए के पांच सौ शेयर इशू करे हुए हैं, फलाना डिगरा ये, और इसके अंदर से इतना कॉल्स इन अरियर है।
या फिर इतनी अभी तक हमने लाइव मतलब कॉल करा ही नहीं है, इतना हमने अभी तक कॉल करा ही नहीं है। तो ये सारी चीज़ जैसे वर्किंग नोट बनाते हैं ना, तो ऑथोराइज कैपिटल कितनी थी, इशू कितनी थी, कौन से क्लास ऑफ शेयर थे, पाँच वाले रुपए के शेयर थे, दस वाले शेयर थे, ये सब चीज़ देखना है, कितने रुपए के दे, कॉल्स इन अरियर वगैरह, अनकॉल्ड लाइबिलिटी कितनी है, वो सब चीज़ें। ऑथोराइज और इशूड कैपिटल कितनी थी, डिफरेंट क्लास ऑफ शेयर कैसे, पाँच रुपए के, दस रुपए के, अनकॉल्ड लाइबिलिटी कितनी थी, कॉल्स इन अरियर या फिर अनकॉल्ड लाइबिलिटी कितनी थी, कितने रुपए रुपए के शेयर थे, price at which shares are offer, कितने रुपए पे वो कुल मिला के अपन को कंपनी बेच रहा है, वो सब अपन को देखना पड़ेगा। तो ये चार पॉइंट तुम्हारे इस नोट से कवर हो गया ना भाई साहब। प्लस वो जनरली डिविडेंड कितना देता है पास्ट के अकाउंट में, कोई भी अभी क्यूमुलेटिव डिविडेंड देता है या पड़ा हुआ है क्या, कोई भी एरियर में पड़ा है क्या, प्लस कोई भी मॉर्गेज चार्ज क्रिएटेड है क्या कंपनी में, कोई भी मॉर्गेज या चार्ज क्रिएटेड है कंपनी में, अपन आरओसी की वेबसाइट पे जाके चेक कर लेंगे कि हाँ भाई कोई भी मॉर्गेज या फिर चार्ज इस, इस कंपनी पे क्रिएटेड है क्या। ठीक है सर, तो ये उससे अपन चेक कर सकते हैं। इन्वेस्टिगेशन कैसे करनी है प्रॉफिट या फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, प्रॉफिट या फिर फाइनेंशियल फोरकास्ट की, ये पॉइंट प्रॉफिट का है, ये पॉइंट फाइनेंशियल फोरकास्ट का है। प्रॉफिट का तो अभी अपन ने कराने से बैंक वगैरह प्रॉफिट को नॉर्मली चेक करते हैं, तो वैसे चेक कर लो कुछ, ये बेसिक है, इसको क्या है, ये कुछ पढ़ाने लायक नहीं है। जनरल इन्वेस्टिगेशन करनी है अपन को, जब बिजनेस परचेस कर रहे हैं तब अपन उसका प्रॉफिट चेक करेंगे, बैंक वगैरह लोन दे रही है तब उसकी कैश फ्लो प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे, वो ठीक है। बाकी फोरकास्ट मतलब फ्यूचर में क्या होने वाला है वो कैसे चेक करेंगे, वो जनरली कैपेबल नहीं होता है वेरिफिकेशन के लिए, उसके लिए स्पेशल रिव्यू कराना पड़ेगा, वो वेरिफिकेशन के लिए कैपेबल नहीं होता, उसके लिए स्पेशल रिव्यू की फोरकास्ट फ्यूचर के अंदर जो होने वाला है। इन्वेस्टिगेशन ऑफ फ्रॉड, फ्रॉड के लिए जब भी फ्रॉड आ जाए तो ऐसे 240 तो आएगा ही आएगा, स्टैंडर्ड ऑडिटिंग 240 फ्रॉड से डील करता है पूरा, सेक्शन 143 सबसेक्शन 10 भी यहाँ पे लग जाएगा, सेक्शन 447 भी यहाँ पे लग जाएगा जो फ्रॉड की पनिशमेंट से डील करता है। ये तो अभी कोर्स में नहीं है तो इसको अपन छोड़ सकते हैं। चलो तो भाई अभी अलग अलग क्वेश्चन पूछे हुए, कैश रिसिप्ट में कैसा फ्रॉड होगा, मैंने नीचे डाला हुआ है कैश रिसिप्ट वाला, तुमको बताना है। आप ये कैश, अच्छा रिसिप्ट छुप गया यार, थोड़ा रिसिप्ट को तुम ध्यान रखना है, कैश रिसिप्ट लिखा हुआ है। इम्बेजलमेंट कैसे हो सकता है, सप्लाई लेजर में कैसे फ्रॉड हो सकता है, तो ये क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ पे, इसको अपन एक एक करके पढ़ते हैं भाई साहब। ये तो फ्रॉड कैसे कर सकते हैं और उस पर अब फ्रॉड हो गया तो उस पर अपन को इन्वेस्टिगेशन प्रोसेसर क्या लगाना है, मतलब फ्रॉड पे इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेसर फ्रॉड ढूंढने के लिए क्या लगाना है, फ्रॉड कैसे हो सकता है, वे क्या है, और इन्वेस्टिगेशन प्रोसेसर अपन को कैसे उस पर लगाना है, क्या लगाना है, ये देखना। कैश रिसिप्ट में क्या फ्रॉड हो सकता है, मतलब कैश रिसिप्ट के अंदर क्या फ्रॉड हो सकता है। तो भाई तुम बहुत बेसिक चीज़ है, कैश रिसिप्ट के अंदर क्या फ्रॉड हो सकता है, मतलब कैश आया, किसी के पास पैसा आया पर वो पैसा अपन को कंपनी में मिला ही नहीं, तो जनरली पैसा आता है ना, कैसे आता है, या तो bank account debit to debtor आता है, या फिर bank account debit to sales आता है। पैसा जनरली ऐसा ही तो आता है बैंक में पैसा। तो अब यहाँ पे डेबिट आइटम जो देखो, डेबिट में दोनों बैंक था, तो अब डेबिट में ना एम्प्लॉय कुछ शैतानी कर जाते हैं, पैसा खा के और गलत लिख देते हैं। अब जैसे यहाँ पे आया सेल्स, तो यहाँ पे सेल्स को क्रेडिट करा, बैंक को क्रेडिट करने के लिए पता है वो क्या बोल देते हैं, वो डेटर को डेबिट कर देते हैं, बैंक को डेबिट करने की जगह डेटर को क्यों बोल देते हैं, वो क्या बोल देते हैं कि क्रेडिट सेल्स हुई है, कैश सेल नहीं हुई है, और पैसा जो असली में आता है वो खुद खा जाते हैं।
क्रेडिट सेल हुई है, वो क्या करते हैं, कैश सेल को एडजस्ट कर देते हैं क्रेडिट सेल में, तो यहाँ पे डेटर को डेबिट कर दिया बैंक सेल के आगे, तो एक पॉइंट ऐसे बन गया। दूसरा है कि वो बैंक अकाउंट डेबिट डेटर के अंदर फर्स्ट में अब ये क्या बैंक की जगह वो क्या कर देते हैं, पैसा नहीं आया बैड डेप्ट हो गया, तो बैड डेप्ट अकाउंट डेबिट कर देते हैं, पैसा नहीं आया वो बैड डेप्ट अकाउंट डेबिट कर देते हैं, ये बैड डेप्ट अकाउंट डेबिट कर देते हैं। या फिर पैसा नहीं आया, हमने डिस्काउंट दे दिया था, हमने डिस्काउंट दे दिया था, तो डिस्काउंट अकाउंट डेबिट कर देते हैं, डिस्काउंट अकाउंट डेबिट कर देते हैं। या फिर वो उसके अलावा कोई भी वो बताते हैं कि ये ना सेल्स रिटर्न हो गई, सेल्स रिटर्न डेबिट कर देते हैं, वो बैड डेप्ट डिस्काउंट सेल्स रिटर्न डेबिट कर देते हैं, बैड डेप्ट डिस्काउंट गुड्स रिटर्न मतलब सेल्स रिटर्न, ये डेबिट कर देते। पैसा असली में आया, पैसा छुपा लिया इन्होंने, पैसा छुपा लिया, ये याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ तुमको, और बहुत ईजी भी और लॉजिकल भी है कि जहां जहां पैसा आना था वहां पे उन्होंने वो हटा के दूसरा अकाउंट डेबिट कर दिया, मतलब कि लार्ज कैश डिस्काउंट ज्यादा शो कर दिया कि पैसा आया नहीं, झूठ बोल गए एम्प्लॉय, फिक्टिशियस क्रेडिट दे के बोल दिया कि गुड्स रिटर्न कर दिया उसने, तो असली के अंदर क्रेडिट सेल बता दी उन्होंने कैश सेल को, बैड डेब्ट दिखा दिया यहाँ पे, तो ये उठा के कर दिया। और जो पूरा पैसा आया पूरे पैसे की जगह उन्होंने केवल ये चार पॉइंट तुम्हारे ऐसे ही ईजिली हो गए, बाकी उसके अलावा पूरे पैसे की जगह केवल पार्ट पार्ट पैसा ही उन्होंने वहाँ पे रिसीव में दिखाया कि पैसा आया और उन्होंने उस पैसे को मिस अप्रोप्रिएट कर दिया, गलत काम में दूसरी जगह यूज ले लिया। अंडर कास्टिंग करी रिसिप्ट साइड की, जो कैश बुक में अंडर कास्टिंग कर दी रिसिप्ट साइड की, मतलब लो टोटलिंग लो दिखाई वहां पे, ठीक है, लो टोटल दिखा दिया आपने और रिसिप्ट साइड की, या फिर ओवर टोटलिंग दिखा दी पेमेंट साइड की, ओवर कास्टिंग दिखा दी, ठीक है। चार पॉइंट तो अपने को ऐसे याद हो गए, एक कोई सा भी ले लो ना कि अंडर कास्टिंग हो गई, कैश पेमेंट वगैरह की मिस अप्रोप्रिएट कर दिया पैसा, ऐसा एक पॉइंट ऐसे भी कोई भी हो जाएगा, तो पांच पॉइंट अपने वैसे ही हो गए, ठीक है। तो अब इसको चेक कैसे करें, अब इसको चेक कैसे करें, इसको इन्वेस्टिगेट कैसे करना है सर। अब भाई आपको देखना है कि आपकी इनकम किस किस जगह से आ सकती है और जहां जहां से भी आ सकती है उसको बैंक में डिपॉजिट कराओ और निकालो, बैंक में डिपॉजिट कराओ और निकालो। आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या क्या हो सकता है, आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या क्या हो सकता है, सोर्स ऑफ इनकम क्या क्या हो सकता है, पैसा कहाँ से आएगा, मतलब आपके डिफरेंट सोर्स ऑफ इनकम क्या क्या है, आपके डिफरेंट सोर्स ऑफ इनकम क्या क्या है। जैसे आपका स्क्रैप सेल से पैसा आ सकता है, मतलब आपको इन्वेस्टिगेशन करना है ना कि पैसा कहाँ कहाँ से आ सकता है, पहले ये देखो, तभी तो हमको पता पड़ेगा कि पैसा सही में आया नहीं आया, क्या हुआ। स्क्रैप सेल से आ सकता है, कस्टमर को अपने माल बेचा हो तो कस्टमर से रिकवरी हो सकती है। तो अब जो भी पैसा आया, जो भी पैसा आया उसको बैंक में डिपॉजिट करा दो, जो भी पैसा आया उसको बैंक में डिपॉजिट करा दो टाइमली, कैश अपने पास ज्यादा रखो ही मत, बैंक में डिपॉजिट करा दो और बाद में जब जरूरत हो जब विड्रॉ कर लेना, बाद में जब जरूरत हो जब विड्रॉ कर लेना। तो इससे तुम्हारे तीन चार पॉइंट बन गए। देखना पैसा कहाँ कहाँ से आ सकता है, सोर्स क्या, स्क्रैप सेल से, कस्टमर से, उसको बैंक में डिपॉजिट करा दो, जब जरूरत हो जब विड्रॉ कर लेना।
आपके डिफरेंट सोर्स क्या क्या है, डिफरेंट सोर्स क्या क्या है आपके पैसा आने के, ठीक है, वो देखो इन्वेंट्री, सेल्स समराइज, रेंटल से आ सकता है, कस्टमर से आ सकता है, फलाना ठीक है। डिफरेंट सोर्स कहाँ कहाँ से इनकम आने के आपके, जैसे मैंने बोला था ना कहाँ कहाँ से आ सकता है, तो उसमें एक स्क्रैप सेल्स था और एक कस्टमर से रिकवर था, एक कस्टमर से रिकवर था। देखते हो तो कैश सेल हो सकती है या फिर कस्टमर से रिकवर हो सकती है, मतलब स्क्रैप सेल क्या, मैं यहाँ पे कैश सेल लिखना था ना, स्क्रैप सेल लिख दिया। या तो अपन ने कैश सेल करी है या फिर बात पहले क्रेडिट सेल लिखी थी, क्रेडिट सेल करी थी तो उसका पैसा रिकवर हो गया। तो डिफरेंट सोर्स क्या क्या है अपने पैसा आने के, डिफरेंट सोर्सेस क्या है पैसा आने के, वो देखो। कैश सेल हुई जो उसको वाउच करो, या फिर कस्टमर से रिकवरी हुई वो भी चेक करो अच्छे से, वो भी चेक करो अच्छे से। तो डिफरेंट सोर्स क्या क्या है, डिफरेंट सोर्स क्या क्या है, तो कैश सेल हो सकती है, रिकवरी हो सकती है। तीन पॉइंट ही हो गए। जो भी पैसा है उसको बैंक में जमा कराओ, या फिर पढ़ा ना, जो भी पैसा है उसको बैंक में जमा कराओ। तो पे इन स्लिप, जो बैंक में रुपए जमा करा के स्लिप भरते हैं उसको चेक करो कि कितना पैसा बैंक में जमा कराया, उसको चेक करो कि जितना कैश बुक में आया था पैसा वो पूरा का पूरा बैंक में जमा कराया नहीं कराया, कैश में जितना पैसा आया तो पूरा बैंक में जमा कराया नहीं कराया वो देखो। प्लस जितने भी विड्रॉ कराए बैंक से वो पासबुक में देखो, पैसा जमा कराना और जब जरूरत हो तब विड्रॉ कर लेना, जब जरूरत हो तब विड्रॉ कर लेना। और विड्रॉल फ्रॉम द बैंक वो आपको पासबुक से चेक करना, जो जो भी विड्रॉ कराया वो पासबुक से चेक करना, ठीक है। और बाकी कोई भी कार्बन कॉपी हुई, कोई डुप्लीकेट कॉपी हो तो उसको डुप्लीकेट मार्क कर देना, ठीक है ना। तो ये ऐसे याद हो जाएगा अपना कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट सोर्स से जैसे पैसा आ सकता है, वो कैश सेल हो सकती है, रिकवरी हो सकती है, और जो भी पैसा बैंक में जमा करा दो, पे इन स्लिप बैंक में डाल के, और जब भी जरूरत हो तो विड्रॉ कर लेना। अब ये वाला कम इंपॉर्टेंट है कंपेरेटिवली, तो इस, इस पे कम टाइम दूंगा। नीचे वाला वापस इंपॉर्टेंट है तो उस पर ज़्यादा टाइम दूंगा। फर्स्ट वाला याद हो गया, अच्छे से याद हो गया, ये वाला थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है, इस पे कम टाइम दूंगा मैं। कि भाई ना पेमेंट को कैसे वो इन्फ्लेट कर सकते हैं, और बेसिक भी है, कुछ याद रखने की जरूरत नहीं, तुमको अपना पता है। पेमेंट को कैसे इन्फ्लेट कर सकते हैं भाई, किसी को डमी इनवॉइस बना के पे कर दिया, किसी को ज़्यादा पे कर दिया, किसी को माल आया ही नहीं तो भी पे कर दिया, तो फेक बिल के अगेंस्ट पे कर दिया, डबल पेमेंट कर दिया, तो वैसा डबल पेमेंट कर दिया उन्होंने, किसी गलत बिल के अगेंस्ट पे कर दिया, फॉल्स इनवॉइस के अगेंस्ट पे कर दिया। पर्सनल एक्सपेंसेस का खर्चा भी वो कंपनी के एम्प्लॉय वगैरह बैंक के अकाउंट से कर रहे हैं, कंपनी के बैंक अकाउंट से कर रहे हैं पर्सनल एक्सपेंसेस। कोई भी ऐसा पैसा था जो कस्टमर ने कस्टमर ने नहीं मांगा, कस्टमर का था, तो वो खुद ने मैंने विड्रॉ कर लिया, खुद ने विड्रॉ कर लिया। वेजेस की टोटल गलत हो गई, वेजेस की टोटल गलत हो गई, ज़्यादा मैंने ओवर वेजेस पे कर दी, मतलब वेजेस ज़्यादा पेमेंट कर दी, ओवर पेमेंट कर दी, डबल पेमेंट कर दिया। पर्सनल एक्सपेंसेस मैं खुद कबील कर रहा हूँ, उससे विड्रॉ कर लिया मैंने। अनक्रेडिट जो क्रेडिट बैलेंस जो कस्टमर का था वो मैंने विड्रॉ कर लिया, तो मैंने बोल दिया कि कस्टमर को मैंने दे दिया। टोटल वेजेस मैंने गलत, मतलब गलत पे कर दी, ज़्यादा पे कर दी उनको, तो कैश पेमेंट इन्फ्लेट कर दिया, पेमेंट इन्फ्लेट कर दिया। तो भाई हर एक कैश पेमेंट को तुम अच्छे से एक्नॉलेज करो, एविडेंस एक एक का एक एक चीज़ चेक करो, पार्टी के साथ भी उसकी कंप्लेंट चेक करो। बियरर चेक भी एक तरीके का कैश ही होता है ना यार, बियरर चेक कोई भी उससे पैसा निकाल के ला सकता है, तो दोनों को अच्छे से चेक करो, कैश पेमेंट को अच्छे से एविडेंस देखो, एक्नॉलेज करो पार्टी से, बियरर चेक को भी चेक करो अच्छे से।
यहाँ पे था ना वेजेस की टोटलिंग आपने गलत करके वेजेस ओवर पे कर दी, तो आपको वेजेस की कैलकुलेशन अच्छे से देखनी कि कोई भी डमी वर्कमैन की डमी वर्कर बना के उसको पे तो नहीं कर रहे ना, डमी वर्कर नहीं कि डमी वर्कर बना के खुद असली में पैसा विड्रॉ करा, ऐसा नहीं करना अपन। पेटी कैश बुक अपन को अच्छे से चेक करने की, पेटी कैश बुक जो अलग से मेंटेन करी हुई है, जो छोटे छोटे अमाउंट होते हैं पैसों के वो भी अपन को अच्छे से चेक करना है। सारे विड्रॉल जो भी बैंक से अपन ने विड्रॉ कराए वो अपन को पासबुक से देखना है कि विड्रॉ कराने के बाद उस पैसे का करा क्या, विड्रॉ कराने के बाद उस पैसे का करा क्या, ये अपन को देखना है, कैश इन्फ्लेट करना है कैश पेमेंट के अंदर। हाँ भाई, सप्लायर का लेजर मतलब सप्लायर लेजर के अंदर अपन क्या क्या गड़बड़ी कर सकते हैं। सप्लायर लेजर के अंदर जो भी सप्लायर का लेजर होता है ना, वेंडर का लेजर, उसके अंदर क्या क्या गड़बड़ी कर सकते हैं अपन, ठीक है ना। तो वहां पे ऐसा कर सकते हैं अपन, प्राइस, प्राइस या तो ज्यादा बता देंगे कि प्राइस ज्यादा आई है कि महंगा गुड्स खरीदा है या फिर ज्यादा क्वांटिटी। अपन झूठ बोल रहे हैं, मतलब एम्प्लॉय अपन झूठ बोल रहा है कि हमने ज्यादा माल खरीदा इसको पे करो, इसको पे करो, असली में तो अपन ने कम माल खरीदा है, इसको उसको पेमेंट के चक्कर में अपन पैसा खा लेंगे, अपन पैसा खा लेंगे। तो सप्लाई लेजर जानबूझ के ज्यादा शो करना चाह रहे हैं अपन कि ज्यादा माल खरीदा है, ज्यादा रेट में खरीदा है, या फिर डुप्लीकेट, या फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है, फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है, ज्यादा माल खरीदा है मतलब क्वांटिटी, ज्यादा रेट में खरीदा है, ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है या फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है या फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है या फिर ज्यादा रेट में खरीदा है फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है फिर डुप्लीकेट। तो ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल खरीदा है ज्यादा रेट में खरीदा है फिर डुप्लीकेट। क्वांटिटी, क्या आपने कोई भी क्रेडिट नोट को कि मतलब सामने वाले ने अपन के अंदर क्या करा था, अपन ने उसने अपन ने माल को रिटर्न कर दिया था, अपने माल को रिटर्न कर दिया था, पर अपन ने वो छुपा दिया क्रेडिट नोट जो उससे आया ना, छुपा दिया अपन ने वो क्रेडिट नोट छुपा दिया, मतलब अपन बता रहे कि हमने ज्यादा क्वांटिटी ही खरीदी, हमने ज्यादा क्वांटिटी ही खरीदी है, तो क्रेडिट नोट अपन ने छुपा दिया, क्रेडिट नोट मतलब ज्यादा क्वांटिटी। प्राइस इनवॉइस जो मार्केट प्राइस से ज्यादा प्राइस के अंदर अपन ने इनवॉइस इशू करा दिया कि तुम मेरे को ज्यादा का इनवॉइस दे दे, मेरे को ज्यादा पेमेंट दिला दूंगा, फिर थोड़ा पैसा मुझे देना, थोड़ा पैसा मुझे दे देना, तो ज्यादा प्राइस में तो ज्यादा माल खरीदा मतलब क्रेडिट नोट को अपन ने सुप्रेस कर दिया, या फिर ज्यादा प्राइस के अंदर, या फिर डुप्लीकेट, ज्यादा माल ज्यादा प्राइस, या फिर डुप्लीकेट। डुप्लीकेट मतलब फिक्टिशियस और फिर डुप्लीकेट इनवॉइस का पेमेंट करा रहे हैं अपन, फिक्टिशियस या फिर डुप्लीकेट इनवॉइस का पेमेंट करा रहे हैं अपन। कोई भी ऐसा फेक इनवॉइस बना दिया अपन ने और उस फेक इनवॉइस का पेमेंट करा रहे हैं अपन, ठीक है ना। तो quantity price double, quantity price double, ये हो गया। और एक है कि सप्लायर ने कोई भी पैसा अभी तक मांगा नहीं है, वो अनक्लेम पड़ा हुआ है, वो मांग ही नहीं रहा बहुत टाइम से, तो एम्प्लॉय ने मौका समझ के खुद ने पैसा निकाल लिया कि मैं ले लेता हूँ, सप्लायर तो ले नहीं रहा, मैं बोल दूंगा कि सप्लायर को दे दिया आपने। तो अपन को उसको कैसे चेक करना है, जो भी असली में माल आया या फिर क्वांटिटी प्राइस डबल वगैरह, तो या फिर फिक्टिशियस इनवॉइस नहीं होना चाहिए, जो भी माल आया ना तो एक परचेज इनवर्ड बुक होती है तो उनको सबसे चेक करो, जो माल असली में आया तो अपनी परचेज क्या गुड्स इनवर्ड बुक होती है उससे देखूंगा, सप्लायर का इनवॉइस देखूंगा, तो मैं असली में माल अपने पास आया या नहीं आया वो चेक करूंगा। कोई भी परचेज की जर्नल पास करी आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर कोई भी एंट्री पास करी है परचेज की, तो मैं देखूंगा कि वो असली के अंदर माल आया नहीं आया, मतलब गुड्स की इनवर्ड बुक होती है, गुड्स इनवर्ड बुक की वो असली में अपने को रिसीव हुआ, वो चेक करूंगा उससे, सप्लायर का इनवॉइस भी चेक करूंगा, सप्लायर का इनवॉइस भी चेक करूंगा मैं, ठीक है, ये चेक करूंगा। उससे मैं कंफर्मेशन ले लूंगा, थर्ड पार्टी कंफर्मेशन टाइप, कि सप्लायर को बोलूंगा कि तू तेरा स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट बता, तू भी तेरा कंफर्म कर, तेरा बैलेंस कंफर्म कर, तूने क्या क्या माल बेचा है। तो एक तरह से थर्ड पार्टी कंफर्मेशन ले रहा हूं मैं कि उसको सप्लायर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि तू तेरा स्टेटमेंट मुझे फर्निश कर, स्टेटमेंट मुझे फर्निश कर। इंटरनल कंट्रोल देखूंगा in relation to purchase order, कि कहीं पे भी परचेज ऑर्डर के रिलेटेड इंटरनल कंट्रोल क्या है, कि कहीं पे भी ऐसा नहीं कि अपना बंदा परचेज ऑर्डर इशू कर रहा है वो सप्लायर के साथ मिलकर कोई घपला कर दे, ठीक है। तो असली में माल आया नहीं आया वो मैं चेक करूंगा, गुड्स इनवर्ड वगैरह रजिस्टर से, सप्लायर इनवॉइस से, सामने वाले से मैं कंफर्म भी करूंगा, सामने वाले से मैं सप्लायर को बोलूंगा कि कंफर्म भी करूंगा तू तेरा अमाउंट कितना है तेरी बुक्स के हिसाब से स्टेटमेंट फर्निश कर, इंटरनल कंट्रोल पे चेक करूंगा। अब ये बेसिक है, लास्ट वाला, ये वापस, ये भी वापस से थोड़ा फालतू टाइप आ गया। अरे यार ये थोड़ा सा ना कस्टमर लेजर फ्रॉड यहाँ पे डाल दूँ, कस्टमर लेजर फ्रॉड की हेडिंग डालो यहाँ पे, जैसे सप्लाई लेजर था ना, यहाँ पे कस्टमर लेजर लिखो, नहीं यार हिल गया यार थोड़ी, कस्टमर लेजर लिखो, यहाँ पे क्या लिखना है तुमको, कस्टमर लेजर, ठीक है, ये कस्टमर लेजर यहाँ पे लिखो, इसको सही करते हैं बुक्स में वापस। कस्टमर लेजर मतलब कस्टमर से जो पैसा आया वो मैंने मिस अप्रोप्रिएट कर दिया, मैंने खुद के काम के लिए यूज ले लिया। टीमिंग लेडिंग फ्रॉड यही तो होता है, टीमिंग लेडिंग तुमको पता होगा बेसिक से कि जैसे अज्यूम करो तुम कस्टमर से पैसा मांगते थे पाँच सौ रुपये मांगते थे, एक प्लस ए कस्टमर से पाँच सौ रुपये मांगते थे, बी कस्टमर से भी पाँच सौ रुपये या कुछ किस भी एक्स वाई जेड मांगते थे, तो ए से पैसा आया ना, मैंने अभी तक ए का पैसा रियलाइज ही नहीं कराया, मैं खुद पर्सनल यूज के लिए यूज ले रहा हूँ। बी से बाद में पैसा आया तो मैंने बोल दिया कि ए ने पैसा दिया था, ये पाँच सौ वाला बी का मैंने अकाउंट ए से एडजस्ट कर लिया, ये पाँच सौ तो मैं पर्सनल यूज के लिए यूज ले रहा हूँ एम्प्लॉय, पर ये ए का जैसे बी का पैसा आया ना पाँच सौ, तो मैंने बोला कि ये तो ए ने दिया है। फिर जैसे किसी सी का आया तो मैं बोलूंगा बी ने दिया है, फिर किसी डी का आया तो मैं बोलूंगा ये तो सी ने दिया हुआ है, किसी ई का आया तो मैं बोलूंगा ये तो डी ने दिया हुआ है। तो ऐसा करते करते मैं पाँच सौ रुपये मेरे अभी तक जेब में ही है, मैं उसको टीमिंग लेने में घुमा रहा हूँ उसको पैसे को, उस पर टीमिंग लेडिंग फ्रॉड हो सकता है, या फिर कोई ऐसा पैसा जो कस्टमर से आया है फिर सब्सिक्वेंटली एक बार मैंने पर्सनल यूज में ले लिया, या तो मैंने सब्सिक्वेंटली उसको बाद में वापस डाल दिया कंपनी के अकाउंट में, या फिर बोल दिया कि नहीं उसने तो पैसा दिया ही नहीं, बैड डेप्ट कर दिया, ऐसा फ्रॉड कर सकते हैं। तो उसको क्या क्या चेक करनी है कि कस्टमर का अकाउंट सही गुड्स के लिए डेबिट हुआ है प्रॉपर्ली, तो सेल्स बुक चेक करूंगा कि जितनी सेल करी है उस उतना कस्टमर का अकाउंट को अपन ने डेबिट कर दिया है कि इतना पैसा मांगते हैं। कोई भी अगर उसको अपन ने दिखाया कि ये गुड्स रिटर्न हुआ है, बैड डेप्ट हुआ है, अगर कहीं भी अपन ने शो करा है कि गुड्स बैड डेप्ट हुआ है या वापस रिटर्न हुआ है।
तो उस पर अपन को स्पेशल अटेंशन देनी पड़ेगी, उस पर अपन को स्पेशल अटेंशन देनी पड़ेगी कि गुड्स बैड डेप्ट हुआ रिटर्न हुआ है, कि भाई असली में बैड डेप्ट हुआ नहीं हुआ है, या फिर गुड्स असली में अपने पास आया ही नहीं आया है। कंफर्मेशन ले लूंगा कस्टमर से, कंफर्मेशन ले लो, ऊपर सप्लायर से भी कंफर्मेशन ली थी, यहाँ पे भी कंफर्मेशन ले लो। ऊपर भी अपन ने ऊपर अपन ने चेक करी थी गुड्स इनवर्ड बुक चेक करी थी, गुड्स इनवर्ड बुक, यहाँ पे अपन सेल्स डे बुक चेक कर रहे हैं, ठीक है ना। और स्पेशल अटेंशन देना है यहाँ पे गुड्स रिटर्न वगैरह को। लास्ट इन्वेंट्री फ्रॉड बचा है, वो मैं बाद में कराता हूँ, वो लास्ट में, वो मेरे को इतना कोई खास लगता नहीं है, मतलब वो बेसिक पॉइंट है, चलो ठीक है। यहाँ पे एक पहले क्वेश्चन कर लेते हैं कि मैनेजमेंट ना उसको सस्पिशियस लग रहा है, उसको लग रहा है कि मैन पावर एक्सपेंडिचर दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं, तो वो क्या करे यार, वो क्या करे, तो क्या करना चाहिए ऐसे इन्वेस्टिगेटर, उसको देखना चाहिए कि कोई भी डमी वर्कर तो नहीं ला रहे हो ना, कि आपने डमी वर्कर बता दी कि और ऑन पेपर वर्कर पे दिखा दिया कि ये वर्कर आया था अपनी कंपनी में काम करके आया था, काम करके चले गया, पर असली में वो डमी वर्कर था, उसको जो आप वेजेस शो कर रहे हो ना वो तो आप अपनी जेब में डाल रहे हो, तो डमी वर्कर था उसको तो आपने दी नहीं है वो वेजेस। तो डमी वर्कर आपको चेक करने कि एक्चुअल नंबर ऑफ वर्कर कितने थे, इन आउट सिस्टम लगाओ, टाइमिंग लगाओ कि असली में बंदा आएगा तो पंच इन पंच आउट करेगा, वो पंच इन पंच आउट देखो कि कोई भी गोस्ट वर्कर तो नहीं था ना, एक्चुअल वर्कर असली में कितने जने आके काम करके गए, उसका अटेंडेंस रिकॉर्ड देखो, प्लस प्रोडक्टिविटी देखो कि अगर इतने वर्कर आए थे तो इतना टाइम का काम होना चाहिए था ना, वो काम हुआ क्यों नहीं हुआ, इतना वर्कर आया था आप तो बोल रहे हो तो अभी तक काम क्यों नहीं हुआ, प्रोडक्टिविटी देखो, उनका अटेंडेंस देखो, इन आउट टाइमिंग देखो। रिपोर्टिंग, एक ये लास्ट टॉपिक है, एक ऊपर वाला मैं कराता हूँ इन्वेंट्री रिपोर्ट जैसा, ठीक है, वो वो मतलब बेसिक टॉपिक है, तुम खुद कर सकते हो, पर मैं कराऊंगा, टेंशन ना लो। रिपोर्टिंग, रिपोर्ट अपन बनाएंगे कभी भी, इन्विजिलेटर कोई रिपोर्ट बनाएगा तो उसको क्या चीजें कुछ दिमाग में रखनी है। एज एन इन्वेस्टिगेटर अगर आप रिपोर्ट बना रहे हो तो आपको क्या चीजें कुछ दिमाग के अंदर रखनी है रिपोर्ट बनाते वक्त। बहुत बेसिक है। एक पॉइंट वापस से बोलो, मैं हर बार बोलता हूँ कि कभी भी कोई रिपोर्ट बनाता है ना इंसान, हमेशा कुछ चीजें तो हमेशा ऊपर ही ऊपर लिखता ही लिखता है कि टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्या थी, कंपनी के बारे में मेरा क्या नेचर था, क्या स्कोप था, क्या ऑब्जेक्टिव था असाइनमेंट को लेकर, सारी फालतू बातों पर लिखेगा। टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्या था, क्या लिमिटेशन थी इसकी, मेरा क्या स्कोप था, क्या ऑब्जेक्टिव था, वो हमेशा बंदा लिखता ही लिखता है ये सारी चीजें, तो ठीक है ना। तो nature, timing, scope, objective, limitation क्या था, जो भी असाइनमेंट कर रहा हूँ उसका nature, scope, objective, timing, limitation क्या था, वो तो हर बंदा लिखता ही लिखता है। तो हर ऑडिट रिपोर्ट में कोई सी भी रिपोर्ट बना हुआ सब में ये लिखेंगे लिखेंगे नेचर, स्कोप, ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशन क्या था, ये नॉर्मल लिखा अपन ने। उसके बाद आप जब इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट बना रहे हो ना, आप रिपोर्ट बना रहे हो इन्वेस्टिगेटर की फाइनल रिपोर्ट बना के दे रहे हो, आप फाइनल बना के दे रहे हो रिपोर्ट, तो आपको केवल रिलेवेंट चीजें ही लिखनी है, वर्डिंग पे बहुत ध्यान देना, केवल रिलेवेंट चीजें लेनी है, वर्डिंग पे बहुत ध्यान देना, केवल रिलेवेंट चीजें लिखनी है, वर्डिंग पे बहुत ध्यान देना कि अगर आपने वर्डिंग पे बहुत ध्यान देना कि वर्डिंग कंफ्यूज ना हो, वर्डिंग कंफ्यूज ना हो, केवल रिलेवेंट चीजें लिखना, वर्डिंग पे बहुत ध्यान देना। अगर कोई भी अजम्पशन लिए आपने कंक्लूजन के लिए तो वो भी लिख देना, कोई भी अजम्पशन लिए आपने कंक्लूजन के लिए तो वो भी लिख देना, और फाइनली ओपिनियन दे देना आपकी पैराग्राफ में, फाइनली ओपिनियन दे देना आप अपनी पैराग्राफ के अंदर। तो आपको सबसे पहले नेचर, स्कोप, ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशन तो सबको लिखने ही लिखने हैं भाई।
नेचर, स्कोप, ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशन, कि नेचर एंड ऑब्जेक्टिव क्या था असाइनमेंट का, मेरे पे क्या लिमिटेशन रिस्ट्रिक्शन थी, ये तो सबको लिखने ही लिखने। नेचर, स्कोप, ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशन, ये तो सबको लिखने लिखने की इन्वेस्टिगेशन असाइनमेंट के अंदर मेरा क्या नेचर, स्कोप, ऑब्जेक्टिव था, लिमिटेशन था, वो तो मुझे लिखने ही लिखने। केवल रिलेटिव, केवल रिलेवेंट चीज़ें ही लिखना और वर्डिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना, केवल रिलेवेंट चीज़ें लिखना और वर्डिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना। Not contain anything not relevant, जो रिलेवेंट नहीं है वो नहीं। वर्डिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना कि कोई भी कंफ्यूजिंग नहीं हो जिसका डिफरेंट इंटरप्रिटेशन हो सकता है, तो केवल रिलेवेंट चीज़ें लिखना है, वर्डिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना। कोई भी अजम्पशन लिए आपने कंक्लूजन लाने के लिए, कोई भी अजम्पशन लिए आपने कंक्लूजन लाने के लिए, कोई भी अजम्पशन लिए आपने तो उसको एक्सप्लिसिटली लिखो कि हमने यही अजम्पशन लिए है यहाँ पे, तो जो भी अजम्पशन लिए आपने तो उसको स्पेसिफिक लिखो। कोई भी अजम्पशन लिखिए आपने कंक्लूजन लेने के लिए, कंक्लूजन लेने के लिए तो उसका तो, तो वो वहाँ पे लिख दो। कोई भी अजम्पशन लिया आपने कंक्लूजन लेने के तो वहाँ पे लिख दो। फिर फाइनली ओपिनियन दे दो पैराग्राफ में, फाइनली ओपिनियन दे दो पैराग्राफ के अंदर। तो आपने जो भी कंक्लूजन दिया है उसको एविडेंस से लिंक करके बताओ इस एविडेंस के हिसाब से मैं ये कंक्लूजन दे रहा हूँ। फाइनल ओपिनियन जो भी है वो फाइनल पैराग्राफ के अंदर दे देना, और जो भी आप लिख रहे हो ना वो पैराग्राफ में लिखना विद अप्रोप्रिएट हेडिंग, पैराग्राफ में लिखना विद अप्रोप्रिएट हेडिंग। तो नेचर इसको ऑब्जेक्टिव लिमिटेशन देना, ओनली रिलेवेंट चीजें लिखना, नॉन रिलेवेंट मत लिखना। वर्डिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना, वर्डिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना। कोई भी अजम्पशन लिए है अगर आपने कंक्लूजन देने के लिए, कोई भी अजम्पशन लिया आपने कंक्लूजन देने के लिए, अजम्पशन जो भी लिखे वो तो वो लिख देना, वो तो वो लिख देना, ठीक है। फिर फाइनली जो भी ओपिनियन है, जो भी ओपिनियन आप दे रहे हो वो वो आप पैराग्राफ फॉर्म में दे देना, पैराग्राफ में विद अप्रोप्रिएट हेडिंग, ठीक है सर। ये रिपोर्टिंग वाला पॉइंट हो गया अपना, ठीक है। लास्ट वाला बच्चा इसको मैं थोड़ा सा जल्दी उड़ाऊंगा भाई साहब, मुझे सच, ठीक है, मतलब हो सकता है इसी इन्वेंट्री फ्रॉड, मतलब कुल मिला के आपकी इन्वेंट्री कहीं ना कहीं गायब हो रही है, एम्प्लॉय चुरा के ले जा रहा है, फलां डिग्रा कुछ ना कुछ आपके साथ हो रहा है, तो उसको कैसे देखोगे? तो इन्वेंट्री कैसे हो सकता है भाई? सीधी बात है, एम्प्लॉय इन्वेंट्री चुरा के ले जाएगा और रिकॉर्ड्स को मैनिपुलेट कर देगा, रिकॉर्ड्स को मैनिपुलेट कर देगा कि इतनी इन्वेंट्री तो आई नहीं थी, अपन ने इन्वेंट्री वेस्टेज में ज़्यादा चले गई, वो क्या बोल देगा, वेस्टेज में ज़्यादा चले गई, इस बार अपन प्रोड्यूस कर रहे थे तो रॉ मटेरियल ज़्यादा वेस्टेज हो गया, ये इन्वेंट्री आई नहीं, मैनिपुलेट कर देगा रिकॉर्ड को, असली में तो वो चुरा के ले गया, पर्सनली उसके लिए यूज़ ले रहा है, वो सब कर रहा है, तो वो अपन को देखना पड़ेगा कि एम्प्लॉय जो है ना वो रिमूव कर सकता है गुड्स प्रीमाइसेस से, प्रीमाइसेस से गुड्स रिमूव कर सकता है, उसको थीफ कर सकता है, मतलब चोरी कर सकता है, उसको चोरी कर सकता है। उसने रिमूव कर दिया प्रीमाइसेस से, चोरी कर दी, उसके बाद मैनिपुलेट कर देगा वो अकाउंट्स, रिकॉर्ड्स को मैनिपुलेट कर देगा जिसने चोरी करी कि इसलिए इतनी इन्वेंट्री आई नहीं थी, इतनी इन्वेंट्री तो आई नहीं थी। या फिर मैं बोल दूंगा कि उसने वेस्टेज बढ़ा दी, या फिर बोल दिया कि हाँ ये तो हमने प्रोडक्शन के लिए इशू कर दी, ये इन्वेंट्री यहाँ पे नहीं है, अपन ने पूछा तो हाँ ये तो प्रोडक्शन के लिए इशू कर दी, तो प्रोडक्शन के लिए इशू कर दी, फिर बोलेगा प्रोडक्शन में तो है ही नहीं, तो वेस्ट हो गई होगी, तो वेस्टेज में हो गई होगी, ऐसा कुछ। या फिर अपन ने असली में डिस्पेच कर दी पर सेल्स अकाउंट में इम्पैक्ट दिया ही नहीं, मतलब आपने किसी रिश्तेदार को फ्री में बांट दी इन्वेंट्री, तो आपकी इन्वेंट्री तो गई। तो भाई एम्प्लॉय चोरी कर सकता है, एम्प्लॉय रिमूव कर सकता है गुड्स प्रीमाइसेस से, एम्प्लॉय रिमूव कर सकता है गुड्स प्रीमाइसेस से, गुड्स रिमूव कर सकता है प्रीमाइसेस से, थीफ कर सकता है, थेफ्ट कर सकता है, थेफ्ट कर सकता है, फिर बाद में उसे रिमूव करा गुड्स प्रीमाइसेस से, थेफ्ट कर लिया, फिर मैनिपुलेट कर दी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को आपने, उस एम्प्लॉय ने मैनिपुलेट कर दी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, और वो बोल देगा कि ये तो वेस्टेज ज़्यादा हो गई, मैंने प्रोडक्शन में इशू कर दिया था, डिस्पैच करा, पर फिर भी अपन ने सेल्स डेटर अकाउंट के अंदर इसको एंटर नहीं करा।
तो ये पॉइंट हो गया वे ऑफ कमिटिंग फ्रॉड, ये अपना हो गया वे कैसे हो सकता है। अब इन्वेस्टिगेशन क्या करें, अब कुछ ही नहीं भाई, अगर एम्प्लॉय आपका चोरी वगैरह करके ले जा रहा है तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरे के पूरे प्रोसेस पे अच्छा सा इंटरनल कंट्रोल लगा दो आप, एक अच्छा सा इंटरनल कंट्रोल लगा दो आप, बहुत बेसिक इंटरनल कंट्रोल लगा दो। अगर आपको लग रहा है कि वो बोला वेस्टेज हो गई, हमने प्रोडक्शन में इशू कर दिया था, तो एक काम करो आप पास्ट ट्रेंड क्या है वो चेक करो। पास्ट ट्रेंड क्या है कि वेस्टेज पहले तो इतना ही होता था, इस बार इतना वेस्ट क्यों हो गया, आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप किसी इंजीनियर को रख लो, इंजीनियर बता देगा कि इतना वेस्टेज होता है नहीं होता है फलाना डिगरा। आप जो भी गुड्स आ रही है, जो भी इन्वेंट्री आ रही है जा रही है, उसके लिए गुड्स इनवर्ड रजिस्टर्ड होता है, गुड्स इनवर्ड रजिस्टर्ड होता है वो देखो। कोई इन्वेंट्री जा रही है तो गुड्स आउटवर्ड रजिस्टर में एंट्री कराओ। ये बेसिक बेसिक चीज़ें आपको देखनी होगा। बिल्कुल अच्छा सा एक सिस्टम बनाओ, पूरा अच्छा सा एक सिस्टम बनाओ, वो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बनाओ कि इन्वेंट्री कैसे आएगी, कैसे स्टोर होगी, कैसे डिस्पैच होगी। अब मैं उसको रिव्यू करूंगा कि कहाँ कहाँ पे वीकनेस हो सकती है इन्वेस्टिगेशन के अंदर। अब मैं देखूंगा कि कौन सा फैक्टर ना रिस्पॉन्सिबल है कि चोरी वो क्यों कर पा रहा है, क्योंकि इंटरनल कंट्रोल इन्वेंट्री पे कंट्रोल अच्छा नहीं है, डाटा सफिशिएंटली मेंटेन नहीं कर रहे हैं क्या। टाइम टू टाइम फिजिकली भी चेक करूंगा इन्वेंट्री को, फिजिकली चेक करूंगा कि बुक्स में जो शो हो रही है वो कि वही फिजिकली है, वो भी टाइम टू टाइम चेक करूंगा। गुड्स इनवर्ड आउटवर्ड रजिस्टर में चेक करूंगा, मैंने बोला था कि कितना इशू करा क्या करा वो मैं चेक करूंगा ही करूंगा। कोई ऐसी इन्वेंट्री जो अपन ने बांट दी है पर पैसा कस्टमर ने नहीं दिया है, अगर वो बोल रहा है कि वेस्टेज ज़्यादा हो गया, इन्फ्लेट कर रहा है वेस्टेज, तो मुझे वो भी देखना पड़ेगा कि वो वेस्टेज इंजीनियर की मदद लेके देखूंगा, या फिर पास्ट रिकॉर्ड, पास्ट में तो दस परसेंट वेस्टेज होता था, इस बार बीस परसेंट वेस्टेज कैसे हो गया वो चेक करूंगा इंजीनियर वगैरह के हिसाब से मदद लेके, या फिर खुद पास्ट रिकॉर्ड चेक करके इन्वेंट्री कोई ऐसी जो कस्टमर ने पैसा नहीं दिया, गुड्स इनवर्ड आउटवर्ड रजिस्टर भी चेक करूंगा और उसको physically time to time verify करूंगा, इंटरनल कंट्रोल भी चेक करूंगा, एक प्रॉपर सिस्टम बनाऊंगा कहाँ कहाँ पे वीकनेस है। तो ये सारे पॉइंट अपन यहाँ पे मतलब सारे लिखने नहीं, केवल चार पांच लिखने हो तो ऐसे ही याद हो गए होंगे तुमको अभी। डन सर, ये हो गया है। ये मैं तुमको एक एडिशनल एक पीडीएफ और एक एडिशनल पीडीएफ बुकलेट, ये वाली तो मैं इसके अंदर कुछ टॉपिक रह गए होंगे, दो तीन टॉपिक, वो तुम अलग से कर लेना। इन्वेस्टिगेशन चैप्टर इसमें है क्या? हाँ भाई, इन्वेस्टिगेशन चैप्टर एक एडिशनल टॉपिक में केवल दो तीन टॉपिक इसके अंदर मैंने अलग से डाले होंगे मेन बुक के अलावा सेपरेटली, वो तुम इधर से एक बार अलग कर लेना। जो दो तीन चैप्टर वो मेरे को बहुत इरिलेवेंट लगते हैं, मैंने इसलिए उसमें डाल दिया। छोड़ना मुझे कुछ भी नहीं था, तो कुछ इरिलेवेंट लगता था तो मैंने उधर डाल दिया, इरिलेवेंट लगता था तो मैंने छोड़ा कुछ भी नहीं, वो मैंने अलग से दे दिया कि ये थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है, पढ़ना सारा है मेरे हिसाब से तो पढ़ना सारा है भाई, कहीं से भी आ सकता है क्वेश्चन। तो ये अपना हो गया है। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई, बिल्कुल आपको नई नई वीडियोस, ट्रिक, निमोनिक्स, बहुत कुछ इनोवेटिव चीज़ें मिलने वाली है और भी ज़्यादा इस फास्टेक बैच के अलावा भी, वो कर लेना। Telegram Channel पे मैं आपको फ्री में नोट्स देता रहता हूँ, Telegram Channel पे आप जाके उसको सब्सक्राइब करके Free Notes सब पड़े हुए हैं वो उधर से उठा लो। बाकी आपको Books अगर परचेस करनी है, बुक मैंने दिखाई हुई है तुमको, बाकी पूरी चार्ट टेबलर फॉर्मेट में परचेस बिल्कुल हार्ड कॉपी में करनी हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देता हूँ, आप कर सकते हो। ठीक है सर, बाकी आप मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के अंदर। Tata, bye bye, see you.